नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सभी का Competition Community पर स्वागत करता हूं। गाइस, ये जो सेशन होने वाली है काफी फ्रूटफुल होगी, काफी हेल्पफुल सेशन होने वाली है। किसके लिए? एसआई मेंस वाले एस्पायरेंट के लिए, खास करके जो भी व्यापम वगैरह भी पढ़ देंगे उसके लिए काफी हेल्पफुल होगा, क्योंकि ये मेंस का सेशन चल रहा है और जिस में हम टॉपिक डिस्कस करेंगे टाइम एंड work. आज के सेशन में जो क्वेश्चन होंगे काफी कॉन्सेप्चुअल होंगे और इतनी सवाल करने के बाद आपके अंदर जो टाइम एंड work का डर है, खास करके डिफिकल्ट क्वेश्चंस को लेकर, वो खत्म होने वाली है। क्योंकि जो क्वेश्चंस आपको यहाँ दिखेगा, आपके आसपास जो भी बुक्स होंगे, जहां भी पढ़ रहे होंगे, हर जगह मिला लेना, ये क्वेश्चन मैच नहीं करेगा। ये क्वेश्चन मैं खुद फ्रेम किया हूं और आपको लगेगा हाँ सर इस तरह की कॉन्सेप्ट की हमें जरूरत हो तभी जाके हम मेंस में सवाल बना पाएंगे। क्योंकि प्रीलिम्स में जितनी आसान सवाल आया उतना आसान का उम्मीद अब ना करें मेंस में, ध्यान रखना इस बात को। तो जितना हो सकता है आपकी लाइफ को आसान बनाने का हम कोशिश करेंगे इस सेशन के माध्यम से। बस आप सभी से गुजारिश होगा बहुत छोटा सा कि ये वीडियो जो है ना आप मैक्सिमम अपने दोस्तों तो शेयर कर देना। छत्तीसगढ़ के किसी कोने में कोई बच्चा अगर वो शहर आकर के अफोर्ड नहीं कर सकता, रह नहीं सकता है, तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ये हमारी भी जिम्मेदारी है कि उसका वीडियो पहुंचा दे, ताकि वो भी ऐसा ही बन करके छत्तीसगढ़ की विकास में अपना योगदान वो दे सके। अगर कोई नहीं आ सकता, नहीं रह सकता, तो ये उसकी समस्या नहीं है, हमें उसकी हेल्प करने की ज़रूरत है। ठीक है दोस्त, आइए, टाइम बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, आपको इस सेशन में काफ़ी कुछ मिलेगा और इस सेशन देखने के बाद आपको एहसास होगा सर हाँ कितनी मेहनत लगा होगा। आप सभी के लिए बस ये एक घंटे की सेशन होती है बहादुर, लेकिन इसके एक घंटे पीछे चार घंटे का मेहनत होता है क्वेश्चन को डिजाइन करने में, और मैं अपना क्वेश्चन खुद डिजाइन करता हूँ सारी कुछ, है ना। चलिए तो गाइस बात करते चलिए, ठीक है, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए होगा कि जो भी एसआई मेंस के लिए बच्चे जो बोल रहे थे सर हम लोग ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहते हैं, ऑफलाइन की कुछ बैचेज है क्या? तो अभी तक एसआई जो है सो मेंस का ऑनलाइन तो कोर्सेस आप लोगों ने काफ़ी प्यार दिया, ठीक है, काफ़ी कोर्सेज को आपने परचेज किया, हेल्प किया, लेकिन ऑफलाइन की बात करें तो डेट याद रखिए तेरह जो है सो मार्च से हम लोग ऑफलाइन बैचेज ला रहे हैं। ठीक है, तेरह मार्च से बैचेज आपको है ना चारों सेंटर में आपको ऑफलाइन बैचेज मिलने जा रही है। चारों सेंटर की अगर बात करें तो बहादुरों कौन कौन होगा, चलिए चारों सेंटर की बात करें तो अगर आप बात करें बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव, चारों सेंटर पे आपको तेरह जो है सो मार्च से एसआई का ऑफलाइन बैच शुरू होगा। ठीक है भाई, चलो अब उसके बाद अगर ADO की बात करें तो ADO का भी बैच आपको तेरह मार्च से शुरू होने जा रही है चारों ब्रांच पर। तो जो बच्चे ADO को टारगेट कर रहे हैं या जो बच्चा एसआई मेंस के लिए बहुत सीरियस कैंडिडेट है, वो अगर ऑफलाइन पढ़ना चाहे तो ऑफलाइन भी पढ़ सकते हैं। बाकी ऑनलाइन भी कोर्सेस अवेलेबल है। ऑनलाइन तो आप लोग है ना कोर्स लेकर के काफ़ी बच्चे तैयारी आधा कर भी लिया होगा, कई बच्चे तैयारी तो कंप्लीट हो चुका है, है ना, कई बच्चे में से यार सर हम बहुत दिन से पहले से हम तैयारी कर रहे हैं। चलो अब इसके साथ देखिएगा टेस्ट सीरीज को लेकर के बड़ा बच्चे के अंदर कंफ्यूजन हो रहा था। ठीक है भाई, टेस्ट सीरीज को लेकर के अगर सीजीएसआई की मुख्य परीक्षा की बात करें तो इसका टेस्ट सीरीज बहादुरों सबसे इंपॉर्टेंट है। मैंने कल भी कहा था और आज फिर बोल रहा हूं कि अगर इस एग्जाम को क्रैक करनी है तो टाइम मैनेजमेंट बहुत बड़ा फैक्टर होती है दोस्त, समझिएगा, क्योंकि दो घंटे में सौ क्वेश्चन मैथ्स और रीजनिंग का सॉल्व करना किसी बच्चे के लिए आसान नहीं होने जा रही है। इस बात को बार बार जोर देके बोल रहा हूं। इसके लिए इंपॉर्टेंट है टेस्ट, और टेस्ट में ऐसे नहीं टाइमर के साथ, अगर दो घंटे है तो दो घंटे एक मिनट नहीं होनी चाहिए। वो फीलिंग आपको एग्जाम वाला लाना है बहादुरों। आप घर में भी अगर मॉक दे रहे हैं तो आपको टाइमर के साथ देना है। दो घंटे में कैसे करना, पहले बार में तो नहीं होगा, दूसरा मॉक में नहीं होगा, लेकिन अगर आप आठ दस मॉक दे देंगे तो धीरे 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 क्या होगा, आपकी टाइम मैनेजमेंट की ओर आप मूव करने लग जाएंगे। इस केस में सबसे इंपॉर्टेंट होगा आपको पढ़ाने का अप्रोच। जिस अप्रोच से मैं आपको पढ़ाता हूँ उसकी बहुत जरूरत पड़ने वाली है। जो अभी क्योंकि आपका पैटर्न देखो ना, ये बिल्कुल एसएससी की ओर मूव करने जा रही है। इससे पहले आपको जो है सो टाइम बहुत मिलता था। आप खुद सोचिए अगर सीसेट की पेपर में अगर आप जो है ना तो आपको टाइम कम पड़ रहा है, तो यहाँ पर टाइम तो बिल्कुल कम पड़ेगा अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। तो दो काम करिए, प्रैक्टिस बेहतरीन तरीके से करिएगा, बेहतरीन अप्रोच के साथ करिएगा, ठीक है। इसके लिए अगर कोई बच्चा बेसिक से पढ़ना चाहेगा तो आपको से है ना, जो मैं सीसेट के लिए जो वीडियो बना अठारह वीडियो, वो भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं उसको, ठीक है। चलिए, तो जो है सो ऑफलाइन मोड और ऑनलाइन दोनों मोड में होगा टेस्ट सीरीज। अगर ऑफलाइन कोई बच्चा ज्वाइन करना है तो आठ सौ रुपये में, अगर ऑनलाइन रहेगा तो पाँच सौ रुपये में, ठीक है। ऑनलाइन थोड़ा सस्ता है, ध्यान रखिए इस बात का। चलो गाइस शुरुआत करते हैं, ये भी चारों सेंटर पे होगा। अगर आपको लगता है कि कॉल कुछ करना है तो नंबर पे कॉल करके डिटेल जानकारी ले सकते हैं। आइए सीधे सीधे हम टाइम एंड work की ओर जाएंगे। टाइम एंड work से पहले कुछ सवालें बात कर लेते हैं। जैसे आपको एक वर्ड मिलेगा एफिशिएंसी टाइम एंड work के अंदर, हालांकि है ना बेसिक्स कुछ बातें रिकैप करा देता हूं। एफिशिएंसी क्या होती है बहादुरों? सर किसी व्यक्ति के द्वारा एक दिन में किया गया काम को एफिशिएंसी बोलते हैं। अगर हम एक दिन में चार काम कर रहे हैं तो हमारी जो रफ्तार है यानी हमारी एफिशिएंसी है वो चार है, यानी कि काम करने की रफ्तार को ही एफिशिएंसी बोलते हैं। इस बात को सिंपल भाषा में समझ लीजिएगा। हाँ, अगर कभी टाइम बराबर पर टाइम है ना, समय बराबर पूछा जाए तो, तो टाइम बराबर क्या होता है, total work upon efficiency. Total work कैसे निकालेंगे, एफिशिएंसी कैसे निकलेगी, अभी हम पर छोड़ दीजिए, आप फिलहाल सवालों के रुख करेंगे, ठीक है। ये दो कॉन्सेप्ट उम्मीद करते हैं क्लियर होगा। आइए हम इसके अलावा क्या कॉन्सेप्ट पढ़ा सकते हैं टाइम एंड work में, यहाँ पे देखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ये है कि जो टाइम होता नहीं, टाइम, ये टाइम जो है सो एफिशिएंसी के बाद ना जस्ट विपरीत होती है, जस्ट उल्टा हो है ना, रिवर्स नेचर का होता है। इसका फायदा क्या होगा, हम बोले कई बार सवाल ऐसे होते हैं बहादुरों जहां पर सवाल सीधे सीधे वो एफिशिएंसी से शुरू करेगा, तो उस केस में आपको टाइम की जरूरत पड़ेगी। तो उस केस में तुम क्या करने जा रहे हो ध्यान समझिएगा। अगर मान लो कि ए और बी दो व्यक्ति है, इसकी टाइम का रेशियो अगर पाँच अनुपात चार दिया तो इसको पलट देना तो चार अनुपात पाँच क्या हो जाएगा, इसकी एफिशिएंसी हो जाएगी। अगर किसी क्वेश्चन में बहादुर टाइम ना देकर के एफिशिएंसी दिया हुआ है तो एफिशिएंसी को पलट दोगे तो क्या मिल जाएगा आपको, टाइम। तो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसमें सवाल मेंस में बहुत टारगेट किया जाएगा, ध्यान रखना इस बात को। तो एफिशिएंसी टाइम का जस्ट इनवर्स नेचर का होता है, ये बात क्लियर रहा होगा। चलिए अब बहादुर अगला कॉन्सेप्ट की ओर बात करते हैं, हम लोग मूव करने जा रहे हैं। चलिए ये वेजेज पर जो बात होता है, पैसे को बांटने की जब भी बात किया जाएगा बहादुर, ये भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जब पैसे को बांटा जाता है, पैसे को हमेशा याद रखिएगा जो बांटा जाता है वो हमेशा किसके आधार पर बांटा जाता है, हमेशा काम के आधार पे, ठीक है। तो पहली प्रायोरिटी हमेशा work के आधार पे दिया जाएगा, जो जितना काम करेगा उसको उतना पैसा मिलेगा। दूसरी जो प्रायोरिटी होगी वो इसकी एफिशिएंसी यानी इसकी दक्षता के बेसिस पर दिया जाएगा, ठीक है। तो पहली प्रायोरिटी जो आपको ध्यान रखना होगा वो work के आधार पर, ठीक है। अब इसके अलावा मैं आपको एक चेन रूल रिकैप करा दूं। चेन रूल क्या होती है, कब लगाना है कब नहीं लगाना है, इस पे सवाल में बहुत ज़्यादा आपके खास करके सीजी में टारगेट किया जा रहा है। तो इसके अलावा ये बात करते हैं चेन रूल, ठीक। देखिए ये होता है चेन रूल, इसको क्या बोलते हैं बहादुर हम लोग, इसको हम लोग बोलते हैं चेन रूल। चेन रूल जो होती है टाइम एंड work का सबसे इंपॉर्टेंट रूल होता है, क्योंकि यहाँ पर कुछ वेरिएबल्स के बीच में एक रिलेशन को स्टेब्लिश करती है। सर इसके बारे में दो तीन बात बता देना Mithun Sir, कब लगाएंगे कब नहीं लगाएंगे, क्या इसकी लिमिटेशंस होगी। हम बोले हाँ, हर चीज़ों पे हम खुल करके आज बात करने जा रहे हैं। अब यहाँ पर एक रिलेशन देख लो, M one D one H one upon W one बराबर M two D two H two upon W two. Sir ये चारों टर्म है क्या, पहले ये बता दो। जो ये एम है ना, ये एम हो गया नंबर ऑफ वर्कर्स, याद रखिए क्या हो गया एम, क्या हो गया बहादुरों, ये नंबर ऑफ वर्कर्स हो गया एम। हम बोले ठीक है। ये डी क्या हो गया, हम बोले नंबर ऑफ वर्किंग डेज, आपने कितना दिन काम किया, दस दिन या बारह दिन या बीस दिन, जो भी किए उसको हम लोग डी से, डी से दिखाएंगे। अब क्या वर्किंग आवर्स एच से दिखाएंगे, ठीक है भाई। अब क्या होता है हर एक ऑर्गेनाइजेशन में देखिएगा, कोई आपसे आठ घंटा काम करा रही है, कोई आपको नौ घंटा करा रही है, कोई बारह घंटा काम करा रही है। तो हर एक ऑर्गेनाइजेशन की वर्किंग आवर्स अलग अलग होती है, इसको आपको समझना पड़ेगा। तो वर्किंग आवर्स को हम लोग सीधा बहुत प्यारा वर्ड एच से दिखाते हैं, और ये डब्ल्यू हो गया work है ना, जो कितने work आपने किया। तो बात याद रखिएगा, इसको लगाने का क्या, कब लगाएंगे सर, हम तो टर्म समझ में आ गया, हम बोले हाँ। अब समझना, इसको लगाने के लिए बहादुरों क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले जब भी जब भी किसी क्वेश्चन में वर्कर की संख्या एक से ज़्यादा होगा, इसको नोट बनाकर लिख लीजिए कि जब भी किसी क्वेश्चन में वर्कर की संख्या एक से ज़्यादा होगा तो बहादुरों हम क्या लगाएंगे, हम चेन रूल लगाएंगे। क्या लगाएंगे बहादुरों, चेन रूल। तो वर्कर की संख्या एक से ज़्यादा होनी चाहिए, तो समझ जाएंगे कि सर ये चेन रूल का सवाल है। अब समझिएगा सर कब नहीं लगेगा, हम बोले सुनो इसको कब नहीं, हम बोले चार टर्म में से मिनिमम दो टर्म होनी चाहिए तभी लगेगा। अगर दो से भी कम टर्म हो गया तो आप चेन रूल को नहीं लगा सकते, ठीक है। तो ये चार में से अगर मिनिमम दो भी टर्म है, जैसे हम बोले दो टर्म तो एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू, तो बिल्कुल आप चेन रूल यहाँ पर लगा सकते हैं। तो दो दो टर्म होना बहुत जरूरी है मिनिमम। सर बाकी अगर मान लो जिस टर्म के बारे में जानकारी नहीं दिया है उस पर कोई कमेंट करना चाहोगे क्या? हाँ बोले हाँ कमेंट करूंगा। अगर मान लो यहाँ पर एच वन और डब्ल्यू वन के बारे में नहीं बोला है, इसका मतलब एच वन बराबर एच टू हो गया होगा, ठीक है सर, डब्ल्यू वन बराबर डब्ल्यू टू हो गया होगा। बहादुरों जिन टर्म का चर्चा नहीं करे तो आपको ये समझना होगा कि वो आपस में इक्वल हो गया होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि चेन रूल क्लियर हो गया, कब लगाना है कब नहीं लगाना है, क्या इसकी लिमिटेशंस है, ये बात उम्मीद करते हैं क्लियर हो गई। आइए हम सीधे सवालों की रुख करते हैं, सवाल के साथ शुरुआत करते हैं बहादुरों, ठीक है। चलिएगा आज आपके स्क्रीन पे पहला सवाल है, आइए बात करते हैं पहला सवाल क्या है। पहला सवाल देख लेते हैं फटाफट से, ठीक है। आइए पहला सवाल यह है कि देखो ए ने किसी काम को बारह दिन में कर रहा है, यानी ए का टाइम आपको दिया गया है। और आगे पढ़िए सवाल क्या बोला, बोला सर बी जो है सो साठ परसेंट ज्यादा एफिशिएंट है ए की तुलना में, मतलब बी का काम करने का रफ्तार ए से क्या साठ परसेंट बहादुर ज्यादा है। ठीक है भाई, साठ परसेंट ज्यादा है, इसका मतलब देखिएगा कि काम करने की रफ्तार जो है सो ए जितना काम कर रहा है उसे साठ परसेंट ज्यादा रफ्तार से काम कौन कर रहा है, बी। तो यहां से आप शुरुआत कर सकते हो, बी और ए के बारे में पहले एफिशिएंसी के बारे में चर्चा कर लीजिएगा। तो एफिशिएंसी क्या है, तो सौ मान लो जिससे तुलना किया गया है, ए को सौ मानेंगे तो ये साठ परसेंट मतलब एक सौ साठ होगा, जिससे कटा देंगे बहादुर इसकी एफिशिएंसी कितना निकल गई, एट इस टू कितना हो जाएगा, फाइव। अब एफिशिएंसी तो आ गया, और आपको पता है कि टाइम एंड work में एक चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या, अगर आपके पास टोटल work और एफिशिएंसी आ गया मतलब सवाल ने दम तोड़ दिया, तो एफिशिएंसी अभी आपके पास है लेकिन टोटल work नहीं है, तो उसको निकालने पे फोकस करना आपको बहादुरों। आइए बात करते हैं सर, आपकी छोटी सी कॉन्सेप्ट में पढ़ा के रखा हूं क्या कि टाइम बराबर क्या होता है, बोलो सर। टाइम बराबर होता है टोटल work अपॉन एफिशिएंसी। अभी थोड़ा देर पहले हम बात किए थे, ठीक है, टोटल work अपॉन एफिशिएंसी, ठीक है, डन, ठीक है sir, total work upon efficiency. अब यहां पर सर क्या करना है, हम बोले ए का टाइम भी दिया है बहादुर बारह दिन और ए का आपको यहाँ पे एफिशिएंसी भी दिया है पांच दिन, तो आराम से आप क्या कर लेना, यहाँ पे चिपका दो आ जाएगा सर, ये हो जाएगा बारह, है ना। और याद रखिएगा एक बात गलती मत करिएगा कि अगर टाइम ए का दिया है तो एफिशिएंसी भी ए का लेंगे, बी का एफिशिएंसी लेकर गलती नहीं करेंगे आप, ठीक है। चलिए सर इसका एफिशिएंसी पांच आ गया, मतलब बारह पंचे कितना हो गया साठ, ठीक है, तो टोटल work कितना हो गया बहादुर साठ हो गया। अब सीधा सीधा बोले, हम बोले क्या, अब सर बोला सर बी को कितना दिन लगेगा और अकेले इस काम को करेगा, हम बोले इस काम को मतलब साठ काम को, और बी की रफ्तार कितना आठ, तो कुछ मत करना, टोटल work साठ है, बी का एफिशिएंसी आठ है, बहादुर भाग दे दो सर, ये आठ सत्ते कितना हो जाएगा छप्पन बचेगा चार, चार बटे आठ का मतलब एक बटे दो दिन। तो आप देख सकते हैं सर साढ़े सात दिन जो है सो बी को अकेले इस काम को करने में लगेगा। Option number A is your right answer. तो इस तरीके से आपको सवाल को करना चाहिए पेपर में, और बहुत अच्छा सवाल है। फिर बोला हूँ ये सेशन आपको इतना हेल्प करने वाली है मेंस में कि आपको लगेगा हाँ साहब कोई भी सवाल आएगा तो हम बना सकते हैं, कॉन्फिडेंट मैं पैदा करूंगा आपके लिए। अगला सवाल बहादुर आपके स्क्रीन पे कुछ ये रहेगा, देखिए एक और खूबसूरत सवाल, पढ़िए सवाल को क्या बोलता है। बोला सर एबीसी तीनों मिलकर के इस काम को 24 दिन में कर सकता है, तीनों मिलकर के, ठीक है, और बी और सी कर इसी काम को मिलकर 36 दिन में कर सकता है। हमको बोल क्या, जैसे टाइम दिया जाए तो आपको क्या करना है, टाइम का एलसीएम लेना है। मैं सारे बच्चे बोलता हूं कुछ नहीं करना है, जो टाइम दिया जाता है उस टाइम का आपको एलसीएम लेकर के आपको टोटल work निकाल लेना है, ठीक है। सर ये टाइम कितना दिया, इन तीनों मिल करके इस काम को 24 दिन में पूरा कर रहा है। आगे अगर बात करें बात तो इस काम को बी और सी मिल करके कितना दिन में कर रहा है सर, 36 दिन में कर रहा है। आपको एक ही काम करना है, 24 और 36 का एलसीएम लेना है, और एलसीएम ओरल मैंने कहा था कैसे, सुनो, इन दोनों में बड़ा कौन है 36, तो क्या 36 को 24 डिवाइड करेगा? नहीं, तो वो एलसीएम नहीं हो सकता। 36 का डबल करो बहत्तर, क्या बहत्तर को 24 डिवाइड करेगा? हाँ सर, तो इन दोनों का एलसीएम हो गया कितना बहत्तर, यानी कि टोटल work आपको निकल गया।
टोटल work कैसे निकालते हैं सर? एलसीएम लेकर निकालते हैं हम। किसकी एलसीएम बहादुरों? सर जो टाइम दिया जाता है उस गिवन टाइम का एलसीएम हम लेकर के टोटल work निकाल लेते हैं चौबीस बहत्तर, ठीक है। अब समझिएगा दूसरा स्टेप होता है एफिशिएंसी निकालना। कैसे निकलेगा सर? चौबीस से बहत्तर को भाग देंगे तीन बार में आ गया, और यहाँ पर अगर छत्तीस से भाग देंगे तो दो बार में। यहाँ से एक बात तो क्लियर हो गया है कि अगर तीनों मिल करके काम करेगा एक दिन में तीन काम करेगा, और बी और सी मिलकर करेगा एक दिन में दो काम, तो बी और सी अगर दो काम करेगा तीनों मिलकर की तीन, तो ए का एफिशिएंसी आप सीधा बोल सकते हो सर कि सर ये तीन में से दो काम तो बी सी का है, तो मतलब यहां से ए का एफिशिएंसी एक निकल गया। देख लो आराम से। सवाल वही बोला था कि सर अगर ए अकेले अकेले इस काम को करना चाहे तो कितना समय लगेगा। बहादुर मुझे बताइएगा अगर ए अकेले करना चाहेगा तो टोटल काम बहत्तर है, और ए का जो एफिशिएंसी आपने निकाला है बहादुरों वो तो एक निकाला है, तो एक से जब डिवाइड करेंगे तो सीधा सीधा बोल सकता है सर बहत्तर दिन में क्या कर लेगा ये, ए ने अकेले इस काम को खत्म कर सकता है, बहत्तर दिन लगेगा। तो ऑप्शन नंबर देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर। तो एक और खूबसूरत सवाल का अंत होता है, आइए अगले सवाल के रुख करते हैं। जल्दी फटाफट से स्क्रीनशॉट लेकर के आप प्रैक्टिस करना शुरू कर देंगे, ठीक है। आइए फिर बोलता हूँ, अगर इस दौरान कोई आप सभी को बच्चे को छत्तीसगढ़ के कहीं बच्चे हो किसी कोने में हो, अगर आपको कोई डाउट हो कोई क्वेश्चन को लगाते समय, तो आप हमारे एप्लीकेशन पे ऐप डाउनलोड करिएगा और ऐप में कनेक्ट टू टीचर का ऑप्शन दिया है, कनेक्ट टू टीचर। आप जब चाहे जिस केस को जिस क्वेश्चन को चाहे हमसे पूछ सकते हैं। आप Competition Community के स्टूडेंट हैं या नहीं हैं इस कोई मतलब नहीं है। हम चाहते हैं कि आप बस भारत के नागरिक हो, ठीक है, और छत्तीसगढ़ में एसआई का तैयारी कर रहे हो या किसी भी अलग एग्जाम की तैयारी करो, बस भारतीय होना जरूरी है। हम पाकिस्तानियों को डाउट नहीं बताऊंगा, पहले बता रहा हूं, ठीक है। कोई चाइनीज पूछ देगा डाउट तो हम नहीं बताने वाले हैं, बस भारतीय होना एक कंडीशन है, तुम भारतीय हो तो तुम हमसे डाउट पूछो, ठीक है। ये Competition Community के एप्लीकेशन को डाउन कर डाउनलोड करो, कनेक्ट टू टीचर में जाओ और सीधे क्वेश्चन को भेज देना। अगर मैं जगता रहूं तो तुम्हें डाउट जरूर बताऊंगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए एक और खूबसूरत सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है बहादुर, आपका सवाल क्या है देख लीजिए। बोला सर ए और बी ने काम को मिलकर के जो है सो कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है, बी और सी इस काम को मिलकर के सर बारह दिन में कर सकता है बहादुरों, और, और सी और ए मिलकर के कितना दिन में कर सकता है, दस दिन में। ये सवाल सबसे इंपॉर्टेंट रहा है, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवाल है, क्योंकि यहाँ पे बच्चे की कलम जो है सो रुकती है। तो मैं नहीं चाहता बहादुरों कि आपकी कलम को यहाँ पे कोई रोक सके, नहीं रोकने दूंगा। आइए बात करते हैं। बोला ए और बी बहादुरों मिल करके कितना दिन में कर रहा, टाइम को देखिएगा फटाफट से। सर ये मिल करके पंद्रह दिन में। बोला बी और सी जो है सो इस काम को मिल करके कितना दिन में करेगा, तो सर ये बारह दिन में कर रहा है बहादुरों। और सी और ए मिल करके इस काम को कितना दिन में कर रहा है, तो सर ये दस दिन में कर रहा है, दस दिन में, ठीक है। हम बोले हाँ। अब समझिएगा सर इसको तीनों का एलसीएम ले लो, हम बोले साठ होता है, तो इन तीनों का एलसीएम कितना होगा साठ, और इसको क्या बोलते हैं हम लोग टोटल work. बहादुरों इसको क्या बोलेंगे टोटल work, ठीक है। अब दूसरा स्टेप होता है एफिशिएंसी। सारे बच्चे देख लो, हर एक क्वेश्चन में यही काम आप करने जा रहे हैं कि सर इसका जो है सो एलसीएम लेकर के टोटल work निकालेंगे और उसी टोटल work को बारी बारी से डिवाइड करके हम क्या निकालने जा रहे हैं एफिशिएंसी। तो सर साठ को पंद्रह से डिवाइड करिए ना, बोले हाँ चार बार में चला गया। सर ये बारह से डिवाइड करो साठ को पांच बार में बहादुरों, और अगर दस से भाग देंगे छह बार में, तो ये एफिशिएंसी निकल गया। लेकिन नहीं रुको बहादुरों, ये एफिशिएंसी किसी एक सिंगल आदमी का नहीं निकला है, ये चार काम ए बी दोनों मिलकर कर रहा है, लेकिन अगर ए का पूछूंगा तभी नहीं निकाल सकते, रुक जाइए। ये पांच काम बी और सी मिलकर के कर रहा है, ये किसी बी या किसी सी अकेले का काम नहीं है। यही तो समझाना चाह रहे थे, क्योंकि सवाल बोला सर ए अकेले इस काम को कितना दिन में करेगा, तो ए का एफिशिएंसी चाहिए जो नहीं है। और यही आपको सिखाना चाहता हूं कि अगर अकेले ए का पूछा है, हो सके आपके पेपर में अकेले बी का पूछ ले बहादुरों या अकेले सी का पूछ ले, ये आपको पता होनी चाहिए कि हम निकालते कैसे हैं। आइए बात करते हैं। सबसे पहले आपको तीनों को जोड़ दो sir, A B plus B C plus C को जोड़ दे, हम बोले हाँ जोड़ लो, तीनों को जोड़ लो, पहले तीनों को पहले जोड़ लिया जाए, ठीक है, हम बोले हाँ जोड़ लेते हैं। यही स्टेप हर एक सवाल में आपको लगाना होगा, सी प्लस ए, और इसकी एफिशिएंसी को भी जोड़ लो सर, चार प्लस पाँच नौ और छः कितना हो जाएगा पंद्रह। अपन नजर नहीं दिया, ध्यान समझ लो सर, ए दो बार दिख रहा है, बी दो बार, सी दो बार, मतलब जोड़ेंगे तो क्या होगा two A plus two B plus two C, two common कर लूँ तो क्या हो जाएगा बाद में A plus B plus C, तो ये क्या हो जाएगा आपको देखिएगा सर, ये हो जाएगा पंद्रह। अगर आप दो से डिवाइड करते हैं कितना बार में जाएगा सेवन पॉइंट फाइव टाइम्स, तो यहाँ से बोल सकता है sir A plus B plus C यानी तीनों मिल करके एक दिन में कितना काम कर रहा है बहादुरों, साढ़े सात काम। ये स्टेप के बाद तुम्हारा आंसर आसान हो गया। क्या आप समझिए, तीनों मिलकर कितना काम, साढ़े सात काम, देख लीजिए। अब आपको अगर ए का चाहिए तो ए बी सी में अगर बी और सी का काम घटा देंगे, क्या अकेले ए का काम नहीं बचेगा बहादुरों, बताइए तो क्यों सर? ए बी सी में बी और सी का घटा दो, सर बी और सी कितना काम कर रहा है, बोले पांच काम कर रहा है। देखो यहाँ पे अगर ये पांच काम घटा देंगे साढ़े सात में ए का बच जाएगा। ठीक उसी प्रकार रुको, अगर आपको बी का चाहिए तो बी को छोड़कर ए सी का काम घटा देना, अगर ए सी का काम घटाएंगे छह तो बी का काम कितना होगा, डेढ़ बचेगा। अगर आपको सी का चाहिए तो आपको ए बी का घटा देना चाहिए यहां से चार। फिलहाल हमको ए का चाहिए तो यहां से ए का निकाल रहा हूं, देख लो सर ए का क्या होगा, हम बोले साढ़े सात में से बी और सी का घटाओ ना यार, सर बी और सी का काम कितना है सर पांच है, तो पांच को जब घटा देंगे तो ए का एफिशिएंसी कितना हो गया बाद में टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से आप बी और सी का भी निकाल सकते थे। आइए बोला सर अकेले ए इस काम को कितना दिन में करेगा, हम बोले कौन साठ काम को, हाँ तो साठ काम को अगर कराओगे किससे सर टू पॉइंट फाइव को, क्या टू पॉइंट फाइव को पाँच बटे दो लिखेंगे, दो ऊपर चला जाएगा, तो सर यहाँ से सीधा सीधा बारह से बारह दूनी चौबीस, तो अगर ए अकेले करेगा तो चौबीस दिन लगेगा। उम्मीद करते हैं बात क्लियर होगा। बहुत खूबसूरत सवाल है, एक कॉन्सेप्चुअल सवाल है, इसको आप कभी भी गलती मत करिएगा। तो कभी भी क्या करना है, स्टेप समझिएगा, तीनों को जोड़ देना है, जोड़ करके पहले ए बी सी का तीनों का एक दिन का काम निकालना है, उसके बाद आपको बी का चाहिए बी निकाल लो, सी का चाहिए तो सी निकाल लो, ठीक है। तो आंसर क्या है चौबीस दिन, option number D is your right answer. एक और खूबसूरत सवाल का अंत होता है, आइए अगले सवाल को रुख करते हैं बहादुरों, देखते क्या है वो, ठीक है। आइए देखिए सवाल, कितने खूबसूरत सवाल, अल्टरनेट work का एक बहुत ही लाजवाब सवाल है, क्योंकि मेरा मानना है कि अगर आप टाइम एंड work में अल्टरनेट work नहीं पढ़े तो फिर क्या पढ़े। अल्टरनेट work के क्वेश्चन को करना बहुत जरूरी है। सर क्या कॉन्सेप्ट होगा अल्टरनेट work का, आइए बात करते हैं। बस अल्टरनेट work का मतलब ये समझिएगा, जिसके बारे में अल्टरनेट बोला गया, अगर एक दिन हम गए तो आप कल आप जाओगे, है ना। हाँ, इसमें अलग अलग कुछ कंडीशन दिया जाता है, जो कंडीशन वाले सवाल यहाँ पे मैं रखा हूं। क्या है, बोला एक्स वाई जेड सर किस काम को कर रहा है, हम बोले कितना दिन में, ये एक्स हो गए, ये वाई हो गए और ये जेड हो गए। बस टाइम पे नजर डालना, टाइम पे, टाइम पे। सर ये हो जाएंगे हमारे 25 दिन, इसको लगता है सर ये 20 दिन, और बहादुरों इसको लगता है सीधा सीधा 30 दिन। तो इन तीनों का जो एलसीएम है वो 25, 20 और 30 का एलसीएम 300 होता है। तो इसका 300 जो है सो बहादुरों एलसीएम हो गया है, यानी कि जो टोटल work है वो हम 300 मान लिए, ठीक है। 300 यूनिट काम को हम मान करके आगे बढ़ गए। बस एलसीएम जो है सो आपको लेने आना चाहिए। अगर एलसीएम लेने नहीं आता तो यूट्यूब पर जाकर के सर्च करिएगा एलसीएम बाई Mithun Sir, आपको बिल्कुल मिल जाएगा टॉप में, ठीक है। तो आप जा करके बिल्कुल सर्च कर सकते हैं, आपको मिलेगा। अब दूसरी एफिशिएंसी कैसे निकलेगा, हम बोले बताओ सर 25 से डिवाइड करो, हम बोले कितना बार में जाएगा, 12 बार में। सर ये 20 से डिवाइड करूँ, हम बोले कर दो 15 बार में। 30 से करूँ डिवाइड, हम बोले हाँ कर लो 10 बार में। तो यहाँ से आपको एफिशिएंसी प्राप्त हो चुका है। अब हम सवाल की कंडीशंस को जाकर के पढ़ते हैं, ये काम तो तुम हर सवाल में कर ले जाओगे। बोला देखो सर, यदि एक्स वाई जेड द्वारा वैकल्पिक दिनों में सहायता क्या है ना, देखो यहाँ पे एक्स वाई और जेड के द्वारा, देखो एक्स को वाई और जेड जो है सो अल्टरनेट के तरीके से हेल्प करेगा, ठीक है। तो कार्य कितने दिन में पूरा होगा, यहाँ पर इंग्लिश में पढ़ लो। बोला जो है सो एक्स जो और देखो एक्स असिस्टेड बाई वाई और जेड, असिस्ट मतलब हेल्प करना, यानी एक्स को वाई और जेड के द्वारा हेल्प किया जा रहा है, असिस्ट किया जा रहा है, है ना, अल्टरनेट तरीके से। इसका क्या मतलब वो यहीं पर बच्चे गलत करेगा, यही वो लाइन है जो तुम नहीं समझ पाते हो और आप गलत करोगे। इसका ये मतलब हुआ कि एक्स की, एक्स की मदद करने के लिए एक दिन वाई आ जाता है और दूसरे दिन एक्स की मदद करने के लिए जेड आता है। यानी एक्स तो डेली काम करने जा रहा है, लेकिन एक्स को हेल्प चाहिए तो एक दिन कौन आएगा हेल्प करने के लिए, वाई, और दूसरे दिन एक्स को हेल्प करने कौन आएगा बहादुरों, जेड। और इस तरीके से ऐसे कितना दिन में पूरा होगा। तो सबसे पहले यहां पर एक बात करें आप यहां पे क्या, एक्स तो काम पर डेली जाएगा, तो पहले दिन एक्स के साथ कौन जा रहा है, वाई। तो बड़ा बहादुर मुझे बताओ एक्स कितना काम करता है एक दिन में, 12, और ये कितना करेगा 15। तो सर 12 प्लस 15 मतलब पहले दिन ये लोग कितना काम करेगा सर, 27 काम कर देगा। देखते रहिए आप लोग, पहले पहले दिन में x के हेल्प करने y गए तो x तो 12 काम, y 15 मतलब 27 काम। सर दूसरा दिन, दो दिन का काम हमेशा निकालते हैं, ठीक है सर। ये तो 12 काम करेगा, ये तो 10 से काम करता है, मतलब ये 22 काम। तो हमें ये पता करना है कि सर सॉरी दो, दो दिन में कितना काम हुआ, ये पहला दिन ये दूसरा दिन। सर ये दो दिन की अगर हम बात करें बहादुरों, सर दो दिन में जो काम होगा सर ये तो उनचास काम हुआ। हम बोले हाँ, अगर दो दिन में उनचास काम हुआ और मुझे 300 काम करवाना है तो उनचास का टेबल पढ़ो, 300 के करीब पहुंचना है, ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तब बोले सर कोई दिक्कत नहीं, 6 से गुना कर दीजिए ना सर, कि 50 रहता 6 बार में कट जाता, उसके करीब पहुंचने के लिए 6 दिन में, तो 6 दिन में 12 दिन में देखो तो सर ये हो जाएगा कितना, दो सौ चौरानवे। तो सर यहाँ पे देखो एक, एक दो दिन का काम था, छह से गुना कर दिए बारह, यानी बारह दिन में जो काम ये लोग कर दिए ना, बारह दिन में जो लोग से काम हो गया दो सौ चौरानवे। लेकिन बहादुरों अभी भी तो ये छह काम बच रहा है, अब ये छह काम करने कौन आएगा, किसकी बारी है आने का, ये मुझे बता दो। आप बोलोगे सर सुनो, अभी जस्ट यहां पे काम जो खत्म किया है वो एक्स और जेड ने खत्म किया है, तो एक्स और जेड के बाद जो आएंगे वो आएगा कौन, एक्स और वाई का। मतलब ये छह काम करने के लिए बहादुरों ये एक्स और वाई को आना पड़ेगा क्योंकि उसी की बारी है, ठीक है। तो सर एक्स और वाई तो एक दिन में सत्ताईस काम करता है, मतलब ये दोनों आएंगे सत्ताईस के रफ्तार से काम करेगा। तो आप कैंसिल कर दो, तो सर यहाँ से क्या होगा, तीन से करा दो दो बार में और ये नौ बार में, मतलब दो बटे नौ दिन और लगेगा। यानी टोटल टाइम पूछा जाए तो बारह प्लस दो बटे नौ, यानी टोटल जो समय लगेगा सर कितना लगेगा सर, बारह सही दो बटे नौ दिन लगेगा। आप देख सकते हैं कहाँ पर ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर आप देखिए ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर। तो ये लाजवाब सवाल है, मुझे उम्मीद करते हैं कि आपको ये फील हो रहा होगा अंदर से कि हाँ सर ये है मेंस लेवल का सवाल, ठीक है। चलो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे बहादुर एक और खूबसूरत सवाल आ चुका है। परसेंटेज परसेंटेज से डरने की जरूरत नहीं है आपको, फिर इतनी फील करनी है कि कॉन्सेप्ट क्या है। इस बार आप देखिए सीसेट में एक सवाल पूछा था, बेहतरीन सवाल पूछा था बिल्कुल कॉन्सेप्ट से, लेकिन अगर आप मेरा वीडियो देखे होंगे तो कॉन्सेप्ट में कोई कमी ना होगा, सवाल आपसे बना भी होगा, ठीक है। चलिए शुरू करें क्या, पढ़ते हैं। परसेंटेज आपको हर जगह क्या करेगा, दिखाई देगा। बिना परसेंटेज का अर्थमेटिक की कोई टॉपिक का कोई अस्तित्व नहीं हो सकता है। मैं अक्सर बोलता हूं रेशियो और परसेंटेज ये दो ऐसे चैप्टर होते हैं बहादुरों जिसकी इंपॉर्टेंस हर एक चैप्टर नजर आएगा आपको और आना भी चाहिए। आइए पढ़ते हैं। सर ये परसेंटेज से क्या हो गया, हम बोले बता रहे हैं ए चालीस परसेंट काम को है ना, ये लिखा ए चालीस परसेंट ज्यादा एफिशिएंट है किससे, बी से, और सी जो है सो बहादुरों बीस परसेंट कम एफिशिएंट है बी से। अच्छा, और ये लोग जो है सो मिल करके जो है सो तीनों पांच दिन में काम करेगा। इस तरह के सवाल हम पहला कराए थे। इस स्लाइड का पहला सवाल कुछ इसी तरीके से था, लेकिन ये सवाल थोड़ा और डिफिकल्ट जो है सो किया गया है। हम बोले कोई तकलीफ नहीं है बहादुरों। आइए पहले आप समझिएगा बीस परसेंट ज़्यादा होना या चालीस परसेंट कम होना जो भी है, इसको हम कैसे डील करते हैं इसको समझना पड़ेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे देखिए हम एफिशिएंसी के बारे में बात करेंगे। सारे मुझे बताइए बताइए कि चालीस परसेंट का मतलब क्या होगा। अरे सर चालीस परसेंट मतलब चालीस बटे सौ का मतलब होता है दो बटे कितना पाँच। अब यहाँ पर ए का कंपेयर बी से किया गया, मतलब नीचे वाला क्या होगा बी, मतलब सर बी अगर पांच काम करता होगा तो ये दो काम ए ज्यादा करता होगा, मतलब ये कितना काम करेगा बहादुरों, सात काम, ठीक है। ये फ्रैक्शन का कमाल होता है कैलकुलेशन को कम करने के लिए, ठीक है भाई। अब बोला सर जो सी के बारे में बोला बीस परसेंट कम है, बीस परसेंट का मतलब हमको पता है कि क्या होगा बहादुर एक बटे पाँच। तो अगर फिर बी से कंपेयर किया, नीचे वाला अगर बी होगा तो यहाँ पर एक जो है सो कम होगा, देख लो। तो बी ने अगर पाँच काम करता होगा तो बहादुरों जो है सो सी जो है सो कितना एक कम। तो हालांकि यहाँ भी बी का मान पाँच है, यहाँ भी पाँच है, मतलब ऑलरेडी बैलेंस है। अगर बराबर होता दोनों जगह तो बैलेंस करना पड़ता, याद रखना इस बात को, ठीक है बेटा। तो बी का मान यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो सी को एक कम कर दो तो पाँच में एक कम होगा, बाद में कितना होगा चार। तो यहाँ से आपका तीनों का एफिशिएंसी प्राप्त हो गया बड़ा आसानी से। आप ऐसा भी कर सकते थे क्या कि अगर ये चालीस परसेंट ज़्यादा बोला तो इसको सौ मान लेते, इसको एक सौ चालीस मान लेते, ठीक है, और आराम से कट जाता। फिर से यहाँ पर सी का कंपेयर बी से किया, बी को सौ मान करके बीस कम करते अस्सी हो जाते, तो वहां से भी आपको कैंसिल करते तो रेशियो सेम प्राप्त होता। तो दोनों तरीके को माइंड में रखो, परसेंटेज से भी कर लेना या तो फ्रैक्शन का भी इस्तेमाल करके सवाल को हम बिल्कुल कर सकते हैं। आइए बहादुरों सुनो, सर एफिशिएंसी निकल गया, हम बोले हाँ। बोला तीनों मिलकर के इस काम को पांच दिन में कर लेगा, तो तीनों का एफिशिएंसी भी प्राप्त हो गया, तीनों का टाइम भी प्राप्त है, तो इसका मतलब टोटल work तक तो हम अपना सफर को तय कर लेंगे। कैसे, आइए बताते हैं। यहाँ पे देखिएगा सर, टाइम बराबर क्या होता है, आपने बोला अभी टोटल work अपॉन क्या होगा बहादुरों, एफिशिएंसी। अगर तीनों की बात करें टोटल work कितना हो गया, तीनों का पांच। टोटल work निकालना, लेकिन टोटल तीनों का एफिशिएंसी लेना पड़ेगा, यही मैं आपको समझाना चाह रहा था। अगर ये सिर्फ ए का टाइम होता तो यहां पर एफिशिएंसी सिर्फ ए का रखते, अगर ये बी का टाइम होता बहादुरों तो एफिशिएंसी सिर्फ बी का रखते, लेकिन नहीं, ये तीनों का टाइम दिया है, इसलिए आपको तीनों का एफिशिएंसी यहाँ पे रखना पड़ेगा। सर ये हो जाएगा सात प्लस पाँच प्लस कितना हो जाएगा बहादुरों चार, मतलब सोलह पंचे अस्सी, यानी टोटल work जो निकाल के लाए सर ये सोलह गुने पाँच मतलब अस्सी, यानी टोटल work कितना हो गया अस्सी। ये बात जरूर सीख लीजिएगा। अब सवाल बोला कि इस काम का सेवेंटी परसेंट काम को अकेले ए कितना करेगा। बहादुर एक बात बताओ ना, ये टोटल काम बोला ही नहीं है, फिर से ट्विस्ट किया, बोला जितना टोटल काम है ना सर उसका मात्र सत्तर परसेंट काम अकेले ए कितना दिन में करेगा। तो सबसे पहले मैं बताऊं, ए देखो यहाँ पे, यहाँ पे ए का बताऊं, हम बोले यहाँ पे समझो, यहाँ पे निकाल रहा हूं, यहाँ पे निकालता हूं, जगह कम है। ए का काम, हम बोले कितना काम सर, टोटल काम का सत्तर परसेंट। हम बोले अच्छा टोटल काम का सत्तर परसेंट अगर हम बात करते हैं बहादुरों तो कितना होगा, देखो सर ये तो सर कट जाएगा, हम बोले हाँ, तो आठ सत्ते कितना होगा छप्पन, यानी टोटल काम आपको ए को कितना करना होगा सर छप्पन काम होगा। और ए का रफ्तार कितना बोलोगे सर, ए का एफिशिएंसी कितना सात, तो अगर ये सात से करेगा बहादुरों तो आप देख सकते हैं सर ये क्या होगा आठ, तो आठ दिन का समय लगेगा ए को, देख सकते हैं। तो फिर से यहाँ पे ट्विस्ट किया गया, तो ऑप्शन नंबर कहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर। तो सारे क्वेश्चन में कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट में ट्विस्ट किया हूं, जो मुझे उम्मीद है कि आपको मजा आने वाला है। चलिए अगला सवाल बहादुर आपकी स्क्रीन पे आने को तैयार है। अगला सवाल देखते हैं क्या है, आइए देखते हैं एक और खूबसूरत सवाल। देखिएगा ये सारे सवाल को हम जानबूझकर फ्रेम किए, मुझे पता है एग्जामिनर कहां जाएगा, मुझे पता है बात को, ठीक है शुरू करूंगा। और सारे बच्चे सुनो ध्यान से, जो भी पेपर है अब डेट आया नहीं है, लेकिन आपको पता है कि अचानक डेट देगा और आप फिर आपको लगेगा कि सर आप क्या करें, इसलिए तैयारी आपको अभी से शुरू करना है और जान जी लगा करके करना है। अगर आपको लगता है कि पॉसिबल अगर आप ऑफलाइन आकर के बिलासपुर में तैयारी कर सकते हैं या रायपुर में, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है, तैयारी करिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक। अगर कोई बच्चा, अगर आप रायपुर से तैयारी कर रहे हैं तभी मेरा वीडियो आपको देखने को मौका मिलेगा ऑफलाइन बैचेज में, क्योंकि आप competition community hybrid class model के साथ आ चुका है। ये हाइब्रिड क्लास बार बार इसलिए बोल रहे हैं बेटा क्योंकि इससे पहले पूरे भारत में किसी भी कोचिंग संस्थान में ये हाइब्रिड क्लास मॉडल नहीं है। ये पहली बार Competition Community लेकर के आ रही है जो पूरी तरह से यूनिक है। यूनिक ये है कि आप मान लो कि कल हमारे घर में शादी हो पड़, पड़ गया, तो क्लास छोड़ने की मतलब क्लास आपकी नहीं छूटेगी, आप शादी भी अटेंड कर सकते हैं और उसी दिन घर से वही क्लास की जो है सो उसी टाइम में उसी फैकल्टी का अटेंड कर सकते हैं। अगर Mithun Sir अगर नौ बजे पढ़ा रहा है बिलासपुर में, तो आप घर से भी लाइव क्लास नौ बजे अटेंड कर सकते हैं। बोलिए कितनी बड़ी फैसिलिटी है। यहीं पर नहीं रुको, अगर आप 9 बजे मान लो कि कोई काम में चले गए मान लो, तो बेटा कोई दिक्कत नहीं है, वो वही वीडियो वही फैकल्टी का उसी दिन का आपके आईडी पर जो है सो अपलोड हो जाएगा। सोचो ये फीचर्स कोई नहीं दे सकता है। अब मान लो कि पहला अगर नहीं भी शादी में गए कोई बात नहीं, अगर आप सिंसियर बच्चे हैं, कभी क्लास एब्सेंट नहीं करते हैं, लेकिन 3 महीने के बाद अगर लगता है सर डे वन में जो Mithun Sir पढ़ाए थे ना, काश अगर वही वीडियो हमें मिल जाता क्लासरूम का तो मजा आ जाता, क्योंकि नोट्स तो आपको बनाने की जरूरत नहीं है, मैं पीडीएफ आपको दे दूंगा। तो सोचो आप उस वीडियो को, आप क्लास को बार बार देख सकते हो। है कोई ऑफलाइन क्लास जो क्लास को बार बार दे सकता है? बताओ दे सकता है कि नहीं? तो टेक्नोलॉजी से जब चीज़ें जुड़ जाती है बेटा ये बहुत आसान हो जाता है। मैं सभी बच्चे बताता हूँ आपके लिए, आप छत्तीसगढ़ के सभी बच्चों के लिए कंपटीशन जो कर रही है वो बाकी कोचिंग नहीं कर सकती है, जान लो आप, ठीक है। तो ये भाई याद रखिएगा। तो कहीं भी रहे आप, किसी ब्रांच में एडमिशन लें, मेरा लेक्चर्स आपको मिलता रहेगा और आपको पता है कि हम भी आपके लिए दिन रात मेहनत करते रहेंगे। चलिए आगे बात करते हैं। बड़ा खूबसूरत सवाल, बोला सर ए बी के काम को ना 25 दिन में कर रहा है, ठीक है, और बी अकेले इस काम को, इस काम को नहीं, बोला इस, इस काम के तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट काम को 15 दिन में कर रहा है। ये ऐसे सवालों को ना मजा आएगा पकड़ने में। आइए कॉन्सेप्ट समझते हैं। यहाँ पे देखिएगा, जैसे बोला कि सर ए और बी मिल करके, ए और बी मिलकर के बाद रो कहा कि ए और बी मिलकर पूरे काम को 25 दिन में कर रहा है, तो ये टाइम दे दिया, लेकिन बी का टाइम नहीं दिया है। आप बोलो सर ये बी का तो देवे किया यहाँ पर कितना, बोलो 15 दिन। हम बोले बहादुर गलत कर जाओगे तुम लोग, हम कितना समझाएं कि वो बी का टोटल काम को करने में लगा समय नहीं दिया है। यहाँ पर उसी समय को लिया जाता है बहादुरों जो टोटल काम को करने में लगा समय है। ये तो तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट काम है, टोटल काम तो हंड्रेड परसेंट ना होता है यार, बताओ। तो ये गलती नहीं करना है। कई बच्चा बोल देता सर बी का यहाँ पे पंद्रह दिन लेकर हम सवाल बना देंगे, तो आप गलत कर जाओगे, मैं बताता हूँ गलत कर जाओगे आप। तो क्या करूं सर, हम बोले यहाँ पे निकालो। अगर मुझे बताओ सर ये तैंतीस सही एक बटे तीन बी के बारे में कमेंट करूंगा तो सर तैंतीस सही एक बटे तीन का फ्रैक्शन कितना होता है बेटा, एक बटे तीन होता है। इसका मतलब नीचे जो तीन है ना ये होती है टोटल work है, ये टोटल work तीन है, यानी तीन में से आप एक काम को पंद्रह दिन में कर रहे हैं, समझना इस बात को। बी जो है बेटा, बी जो है वो टोटल काम तीन है, लेकिन तीन में से एक काम को कर रहा पंद्रह दिन में। लेकिन हम आपको क्या बोले कि टोटल काम को करने में जो लगा समय है उसी को लेते हैं। तो बेटा एक काम को पंद्रह दिन में कर रहा है तो सर ये तीन काम को कितना दिन में करेगा, पंद्रह या पैंतालीस दिन में। यानी कि अकेले इस काम को अगर ए करेगा, अगर बी, सॉरी बी करेगा तो इसको पैंतालीस दिन का समय लगेगा। समझ में आया कि नहीं? उम्मीद करते हैं बात क्लियर रहा होगा। हालांकि ऐसे कॉमन सेंस लगा सकते थे कि जब दोनों मिल करके अगर पच्चीस दिन लग रहा है तो बी अकेले पंद्रह दिन में कैसे कर सकता है, तो कॉमन सेंस की बात है। अब जाकर के ये बात बिल्कुल सही है, ये 45 दिन तुमको निकालना पड़ता। अब इसका एलसीएम ले लो ना, तो सर 25 और 45 का एलसीएम होता है 225, तो 225 से हो गया तुम्हारा क्या हो गया, टोटल work हो गया। क्या हो गया बेटा, टोटल work हो गया। अब वक्त आ गया एफिशिएंसी निकालने का। सर एफिशिएंसी कैसे निकलेगा, हम बोले डिवाइड कर दो। सर 225 को हम 25 से भाग देंगे तो जाएगा 9 बार में, बाद 45 से भाग देंगे तो कितना बार में जाएगा, 5 बार में। एक बात यहाँ पे और बताओ ना कि बी अकेले 5 काम करेगा, हम बोले हाँ। अब समझना सर दोनों मिलकर 9 काम, तो 9 में से बी का 5 अगर अकेले है तो यहां से बोल सकते हो सर ए का जो काम होगा कितना होगा, 4 काम होगा कि नहीं होगा बोलो। यानी कि ए का एफिशिएंसी जो है सो आप यहाँ पे बोल सकते हो कि एफिशिएंसी ऑफ ए कितना हो गया, 4। अब बोलना आगे बढ़े, अब जो बोला देखते हैं, बोला ए अकेले जो है सो इस काम को नहीं, इस काम का जो है सो चार बटे पंद्रह हिस्सा को कितना दिन में करेगा। हम बोले अब ये फिर से ट्विस्ट किया है, ये टोटल 225 काम को ए नहीं करेगा और एक काम करेगा बहादुरों तो ये चार की रफ्तार से करेगा, ये भी दिमाग में घूमना चाहिए। हम बोले कोई बात नहीं सर करा देते हैं, आ जाओ ए को। सबसे पहले 225 काम है, ये काम नहीं कराना है। 225 का कितना हिस्सा बेटा सर, ये चार बटे पंद्रह हिस्सा, ये काम हो गया। हम बोले हाँ, और इसी काम को कौन करेगा, ए करेगा। तो ए का एफिशिएंसी कितना बेटा बोलो, चार। तो अब देख लो सर चार से भाग दे देंगे तो चार से चार कट जाएगा, पंद्रह से कटेगा पंद्रह बार में, तो बाद में आंसर क्या हो जाएगा पंद्रह। यानी कि ए जो है सो टोटल काम के चार बटे पंद्रह हिस्से को करेगा, तो अगर चार की रफ्तार से बेटा पंद्रह दिन काम लगेगा, टाइम लगेगा किसको, ए को। तो ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर। तो उम्मीद करते हैं काफी कुछ आप सीख रहे होंगे और आपको सीखना होगा। आज का ये वक्त चला गया कि आप सवाल ऐसा नहीं आता कि ए ने किसी काम को दस दिन में कर दिया तो बी ने इसको पंद्रह दिन में कर दिया, दोनों मिलकर कितना दिन में कर देगा। उम्मीद करते हैं क्या आप उम्मीद करते हैं बहादुरों? नहीं, उम्मीद करना भी नहीं आपको। आइए अगले सवाल के रुख करते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे क्या होगा एक बार देख लेते हैं। उससे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है। जैसा आपको पता है गाइस, मैं हमेशा इस बात पे जोर देता हूं कि Competition Community हमेशा से स्टूडेंट के हित में कुछ ना कुछ बेहतर करने का प्रयास करती रही है, ये ध्यान रखिए हमेशा। तो उसी कड़ी में एक और है कि छत्तीसगढ़ में एसएससी और बैंक को लेकर के जानकारी बच्चे के अंदर नहीं है। ये बच्चे को पता नहीं है कि बैंक हर साल जो है सो चालीस से पैंतालीस हजार पोस्ट देती है। बच्चे से लगता है सर पीएससी में डेढ़ सौ पोस्ट आ जाती है, बहुत होता है। अरे भैया चालीस से पैंतालीस हजार पोस्ट बैंक अकेले देती है, रेलवे एसएससी हर साल अस्सी से नब्बे हजार देती है। आपको पता होगा इस बार एसएससी जीडी ने अकेले छियालीस हजार पोस्ट दिया है, अब एसएससी सीजीएल ने सैंतीस हजार पोस्ट दिया है। सोचो ये जानकारी जिनको नहीं है वही बच्चे लगता है सर अब पीएससी अगर नहीं निकला दो तीन बार में फ्रस्ट्रेट हो जाता है, वो दुकान खोल लेता है। नहीं नहीं भाई नहीं, हम बता देते हैं ना, हम लोग है ना यार, समझो इस बात को। हम आपको छह महीने के अंदर एसएससी क्लियर करवाऊंगा, इस बात का गारंटी बोलता हूं, क्योंकि मेरी टीचिंग जो है सो अनुभव ज़्यादातर एसएससी में ही रहा है। एसएससी और बैंक का ही फैकल्टी में रहा हूं। बस ये आपको पीएससी के लिए इसलिए पढ़ा रहा हूं कि अभी लेवल थोड़ा बढ़ रहा है, तो उस लेवल के हिसाब से क्वेश्चन कराने के लिए मैं आया हूँ आपको पीएससी पढ़ाने के लिए, और एसआई में आपकी हेल्प कर देता हूँ, ठीक है। बाकी याद रखिएगा मैं एसएससी बैंक का हूँ। रेलवे अभी एक लाख पैंतीस हजार पोस्ट निकालने वाली, इसकी नोटिफिकेशन उन्होंने बताया भी है ट्वीट करके कि इतनी पोस्ट खाली है। तो आपको पता नहीं है कि भाई ये यहाँ पर आके हम क्या कर सकते हैं, अगर उधर थोड़ा सा कुछ दिक्कत हुआ दो तीन महीने यहाँ भी दे देंगे। और अच्छी बात है कि इसका एट्टी परसेंट तैयारी आप पहले से कर चुके हो, आपका जीएस पढ़ा, आपका सी सर पढ़ा, तो आपको करना क्या है, बस मेरे पास आना है, आपको मॉक लगाना है और जो है सो लेवल को थोड़ा मेंटेन करना है, स्पीड टेस्ट देना है। इसके लिए कंप्यूटर लैब बनवा दिया हूँ, लाइब्रेरी फ्री करवा दिया हूँ, सब तो करवा ही दिया हूँ दोस्त, है ना। चलिए तो याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर बच्चा टेंथ के बाद भी गवर्नमेंट जॉब ले सकता है, ट्वेल्थ के बाद भी ले सकता है, ग्रेजुएशन तक वेट करने की जरूरत नहीं है और ग्रेजुएशन के बाद तो ले ही सकता है। तो इसके लिए ऑफलाइन जो है सो बैचेज हम बिलासपुर है ना Competition Community के चारों सेंटर में पंद्रह मार्च से ला रहे हैं, इस बात को भूलिएगा मत, ठीक है। हम बोले ना छत्तीसगढ़ में मैं आया हूं, है ना, तो भाई इसको मैं बहुत काम करूंगा। Competition Community आपके लिए जितना कर रही है उसमें हम एक, उसका हिस्सा है, तो खुल करके काम करेंगे और छत्तीसगढ़ के हर युवा को कोशिश करेंगे भाई कहीं काम ना करे वो। टेंथ कर पास करने के बाद जो बच्चे कहीं काम करने चले जाते हैं, कोई होटल में काम कर रहे हैं, कोई ठेले पे काम कर रहे हैं, नहीं, इसको रोकना है मुझे, इसको रोकना है और आप इसमें सहयोग कर सकते हैं। बताइए कि अगर टेंथ पास कर रहे हैं तो आइए आप हम लोग से मिलिए, हम उसको गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कराएंगे, ठीक है। चलिए आइए बात करते हैं। इसी के लिए आप सभी बच्चे से बोलना चाहूंगा, एक स्कॉलरशिप टेस्ट हम लोग क्या कर आयोजित कर रहे हैं। ये सभी बच्चे पीएससी वाले देख रहे हैं, एसआई के बच्चे देख रहे हैं, व्यापम वाले देख रहे हैं, ADO वाले देख रहे हैं, एसएससी बैंक वाले सारे बच्चे चौदह मार्च को एक मेगा टेस्ट हम क्या कर रहे हैं, आयोजित कर रहे हैं। फोर्टीन मार्च को बाद चौदह मार्च को हम लोग क्या कर रहे हैं, मेगा टेस्ट क्या कर रहे हैं, कर रहे हैं, जिसमें टॉप पचास बच्चे को हम प्राइज देना चाह रहे हैं। आपकी मेहनत को सराहना चाह रहे हैं, आपकी मेहनत को कोई खरीद नहीं सकता है, उसकी सिर्फ क्या कर सकते हैं, उसको उसकी हम लोग तारीफ ही कर सकते हैं और लोगों के सामने दिखा सकते हैं कि हाँ आपने मेहनत किया और टॉप फिफ्टी में क्या कर सकते हैं बहादुरों, आप आए और यहाँ पे कुछ किए। तो आप मेहनत कर रहे हैं, ये लोगों को पता भी तो चले कि हाँ मेहनत कर रहे हैं। तो बस याद रखिएगा, ये टैबलेट अगर टॉप थ्री में आ रहे हैं तो टैबलेट जीतने का मौका है बहादुरों। चार से बीस तक रैंक अगर लाते हैं बहादुरों तो आपको बुक्स और बैग आपको दिया जाएगा। अगर आप इक्कीस से लेकर पचास तक ला रहे हैं तो आपको एक बैग बड़ा खूबसूरत सा दिया जाएगा। तो याद रखिएगा कि आप इस पर पार्टिसिपेट करना ना भूलें। डेट याद रखिएगा चौदह मार्च को आपको पार्टिसिपेट करना है और इसका रजिस्ट्रेशन लिंक ओपन हो चुका है। कहां पर? Competition Community का जो गाइज क्या है आपको जो वेबसाइट है वहां पर जाइएगा, इसका जो है सो लिंक ओपन है, आप रजिस्ट्रेशन करके और पार्टिसिपेट करना भूलिएगा मत, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे बहादुरों कुछ ये है, इसी सवाल की हम बात कर रहे थे बार बार। यहाँ पर ए ने जो है देखो, ए ने एक बटे दो काम को सोलह दिन में कर रहा है। जैसे एक बटे दो बोला, हम इससे पहले सवाल कराए थे, एक बटे दो को पचास परसेंट भी बोल सकता था। एक सवाल को मल्टीपल तरीका होता है पूछने का, ये बात आपको एहसास होनी चाहिए। हम बोले हाँ, तो सर यहाँ पर उसी को फ्रैक्शन में दे दिया है, तो नीचे वाले को टोटल work बोलेंगे, यानी कि दो में से एक काम को सोलह दिन में कर रहा है बहादुरों, तो दो काम को कितना करेगा बत्तीस दिन में। तो ये बात याद रखना सर, ए जो है सो इस काम को बत्तीस दिन में कर रहा है। यहाँ पे टोटल टाइम को करने में, टोटल काम को करने में जो समय लगता है उसी को लिया जाता है। बात समझे कि नहीं? एक बटे दो का मतलब दो में से एक काम को सोलह दिन में, दो काम को बत्तीस दिन में। सर बी जो है सो एक बटे चार काम को चौबीस दिन में, यहीं पे रुकिएगा, ये चार क्या है? अरे सर ये तो टोटल work है, यानी कि चार में से एक काम को चौबीस दिन में कर रहा है, तो सर चार काम को कितना दिन में करेगा? छियानवे दिन में। यानी बी अकेले इस काम को करेगा बहादुरों तो छियानवे दिन लगेगा। आंख मन करके यहाँ पर सोलह और जो है सो चौबीस को मत ले लीजिएगा बहादुरों, गलत कर जाओगे, गलत कर जाओगे, बात समझिएगा।
ये ट्रेंडिंग सवाल है अभी, ठीक है। तो या तो फ्रैक्शन में देगा बहादुरों या तो इसको परसेंटेज में देगा, और दोनों का दोनों बात आपको समझा दिया मैंने। अब सवाल की शुरुआत करें। हाँ सर, अब जाकर के इसका हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, और इसका एलसीएम कितना होगा, छियानवे होगा बहादुरों, और इसको हम लोग क्या बोलेंगे, टोटल work होगा, ठीक। चलिए सर, ये एफिशिएंसी पर कोई चर्चा करिए। हम बोले हाँ, छियानवे से भाग देंगे, बत्तीस से भाग देंगे छियानवे को तीन बार में चला जाएगा, और छियानवे से इसको भाग देंगे कितना बार में जाएगा सर, ये एक बार में जाएगा। तो एफिशिएंसी आपको यहाँ पे मालूम पड़ गया। अब बोला है कि देखो कि ये लोग यहाँ पे साफ साफ कि ये दोनों एक साथ कार्य करते हैं तो कार्य के तीन बटे चार भाग को कितने दिन में पूरा करेगा। अगर ये लोग बहादुरों ये टोटल काम को करने की बात ही नहीं किया, बोला टोटल काम का जो है सो कितना हिस्सा, तीन बटे चार हिस्से को करेगा तो कितना दिन में करेगा एक साथ मिलकर। हम बोले अरे एक साथ करोगे, हम बोले हाँ। अब छियानवे काम नहीं रहा, छियानवे काम का तीन बटे चार हिस्सा मतलब बहत्तर काम, देख लो ना, चौबीस से कटा दो, यानी कि सर टोटल काम ये बहत्तर काम करेगा और दोनों मिलकर करेगा, तो दोनों मिलकर करेगा तो मतलब ये तीन काम प्लस ये एक काम चार काम, तो चार से भाग दे दिए तो आप बोल सकते हो सर अठारह चौक बहत्तर, मतलब सर दोनों मिलकर करेगा अठारह दिन लगेगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी जो राइट आंसर। बड़ा आसान सवाल था, ठीक है। तो ये जो फ्रैक्शन वाली खेल था, परसेंटेज वाली खेल था, मैं इससे आपको है ना मुक्त करा दिया, अब आपको डर खत्म करा दिया। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे बहादुरों ये रहा, एक और खूबसूरत लाजवाब बेहतरीन सवाल, ये स्लाइड का सबसे बेस्ट सवाल होगा, मैं बताता हूँ, बहुत मजा आएगा। बहुत अलग अलग एग्जाम में इसको पूछा गया, मेंस में मल्टीपल टाइम पूछा गया है, मैं चाहता हूँ इसको आप जरूर पढ़ के जाओ, ठीक है। आइए डबल तरीका बताता हूँ, मल्टीपल तरीका बताता हूँ, पढ़िए। बोला ए और बी जो है सो एक साथ इस काम को बारह दिन में कर सकता है, हम बोले बहुत बढ़िया। बी और सी ने इस काम को एक साथ मिलकर सोलह दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है। जितना बोला है यहाँ पे बोल दीजिएगा सर, ये ए और बी मिलकर के काम को कितना दिन में बहादुरों, बारह दिन में, ठीक है ठीक है ठीक है। सर ये बी और सी जो है सो बहादुरों मिलकर के इस काम को कितना दिन में करेगा, सर ये सोलह दिन में करेगा। सर बारह और सोलह का एलसीएम पता है, हम बोले हाँ पता है ना, हम अड़तालीस होता है, ये पता है। बारह और सोलह का एलसीएम कितना होगा बहादुरों, अड़तालीस होगा, तो फट से यहाँ पे अड़तालीस ले लीजिएगा, बहुत ही मजा आएगा सवाल करने के बाद। ये टोटल work अड़तालीस, तो एफिशिएंसी भी निकाल लीजिए, किस बात का वेट कैसे निकलेगा, हम बोले बारी बारी से भाग दे दो, किसको, अड़तालीस को। आइए तो एफिशिएंसी तक पहुंच गए सर, बारह से भाग देंगे तो ये चार बार होगा और सोलह से भाग देंगे तीन बार, लेकिन ये गड़बड़ चल रहा है। अगर आपने नजर डाला होगा तो सर ये चार जो आया ना, ये ए और बी दोनों का है, ये किसी एक का एफिशिएंसी नहीं है, और आप यहाँ पे कमेंट कर भी नहीं सकते, कैसे कर सकते हैं आप बताइए ना, है ना। दोनों मिलकर चार काम और बी और सी जो है सो मिलकर के कितना काम बहादुरों, तीन काम। ये बात समझ गए, हम बोले हाँ। अब समझते हैं। बोला ए ने, अब देखो ये जो काम जो कराने लगा तो इस काम को ना करने में ए ने अपना पांच दिन का योगदान दिया है बहादुरों, और यहां पर देखिएगा बी ने इसमें सात दिन का काम करने का योगदान दिया है, और बाकी जो काम किया उसको तेरह दिन में सी ने क्या कर दिया, फिनिश कर दिया। तो बोला सर सी अकेले इस काम को कितना दिन में फिनिश करेगा, ये बहुत लाजवाब सवाल है। इस सवाल में आपको ये समझ नहीं आएगा मैं क्वेश्चन की शुरुआत करूं तो कहां से करूं।
क्योंकि आप सबसे पहले मैंने एक बात कहा था कि किसी क्वेश्चन को करने के लिए ना एफिशिएंसी और टोटल work पता होनी चाहिए। सर टोटल work तो पता है, लेकिन किसी इंडिविजुअल व्यक्ति का एफिशिएंसी नहीं पता है, क्योंकि बहादुरों यहाँ पर व्यक्ति ने इंडिविजुअल काम किया है, तो ये इंडिविजुअल काम तभी कर आप सफल होगा जब इसकी इंडिविजुअल एफिशिएंसी होनी चाहिए, जो नहीं है। सर क्या निकालने लेंगे Mithun Sir, यहाँ पे निकाल नहीं सकते क्या? हम बोले कैसे लगता है आपको, निकाल लोगे क्या? निकाल लोगे? आप नहीं निकाल सकते। क्यों बाबू? वेरिएबल तीन है और इक्वेशन दो है, तो कैसे निकल सकता है? कभी संभव ही नहीं है। तो क्या कर सकते हैं, इसको मैं दो तरीके बताऊंगा। एक तरीका जो आप मेरा शॉर्ट ट्रिक होता है, जिसको लोग सब बोलते हैं सर Mithun Sir डायरेक्ट सवाल बनाते नहीं, वो एक्चुअली उसके पीछे लॉजिक रहती है, लॉजिक बताऊंगा, और दूसरा आपको बेसिक से बना देता हूँ। एक बात कंफर्म हो गया सर, तीन वेरिएबल है, तीन वेरिएबल है, दो इक्वेशन नहीं बनेगा, तो अब कैसे काम कराएंगे? अब यहाँ पर ए ने बोला बी को, ए ने बोला बी को, भैया बी सुनो ना, हाथ जोड़ रहे तुम्हारे सामने बेटा, तुम मेरे साथ पांच दिन काम कर लो। बोला क्यों, क्यों कर लूं? बोला यार ऐसे कर लेना क्योंकि हमारा तुम्हारा अलग अलग रफ्तार नहीं पता है ना, तो साथ साथ दिया साथ साथ काम करना पड़ेगा। अच्छा, तो बोला जिंदगी भर नहीं रहूंगा। बोला नहीं नहीं सिर्फ पांच दिन रह जाओ। तो बी ने बोला, बी रोने लगा, बोला भैया अगर मान लो हमारा सात दिन है, तुम पांच दिन काम करने लगा, दो दिन हमारे साथ कौन काम करेगा? तो ए ने सजेशन दिया बी को, अरे भैया तेरे साथ तो सी भी काम कर लेगा, क्योंकि तुम्हारा सी के साथ ही बनता है ना, देखो ना तुम्हारा रफ्तार तो उसके साथ भी है। बोला हाँ, अब जाकर को तैयार हो गया। अब रोना बंद करके क्या किया, ए के साथ बी ने काम करना शुरू कर दिया बहादुरों। तो ए ने जो है सो बी के साथ काम कितना दिन तैयार हो गया, पांच दिन, क्योंकि ए का पांच दिन था, खत्म करना था। तो देखो एक दिन में लोग कितना काम करेगा बहादुरों, चार, और सात कितना किया, पांच, मतलब बीस काम तो लोग कर ही दिया। अब बी ने बोला रुको, दो दिन हमको और करना, किसके साथ, तो सी के साथ करोगे, और तुम किसके साथ कर सकता है? हाँ, तो बी ने बोला सी को, भैया सुनो ना, हाथ जोड़ रहे हैं, आ जाओ मेरे साथ, आ जाओ भैया काम कर लो मेरे साथ। बोला हाँ ठीक है चलो चलो, हाथ मत जोड़ो, हम कर लेते तुम्हारे साथ। तो क्या किया सर, दो है ना, देखो ये लोग दोनों मिलकर के एक दिन में कितना काम करेगा, तीन, और दो दिन करेगा कितना हो गया बहादुरों, छः, यानी टोटल छब्बीस काम तो हो ही गया। सर छब्बीस काम हो गया, अभी काम बच गया कितना, बाईस। अब ये बाईस काम कौन करेगा? अरे सर ये बाईस काम सी करेगा, कितना दिन में? तो कौन तो बचा, बोला तेरह दिन में। गलत, का है तेरह दिन? अरे भैया तेरह दिन में दो दिन तो उसके साथ कर ही दिया ना यार, तो ग्यारह दिन ना हुआ। तो यार बात क्लियर हो गया कि सी जो है सो बेटा इस बाईस काम को ग्यारह दिन में करेगा। और सवाल बोला सर टोटल काम को कितना करेगा, तो हम तो इसकी एफिशिएंसी निकालने भी नहीं जा रहा हूं, बिना एफिशिएंसी का सवाल कर दूं। चलो यूनिटी मेथड, बाईस काम को ग्यारह दिन में बेटा एक काम को कितना दिन में होगा, तो सर ग्यारह बटे बाईस दिन में, मतलब यहाँ पे हाफ डे में। सर अड़तालीस काम को कितना होगा, हम बोले अड़तालीस काम के लिए अड़तालीस से गुना कर दो ना, तो ग्यारह बटे बाईस और बहादुरों हो जाएगा अड़तालीस से गुना कर दो, सर ग्यारह दूनी बाईस, दो से हो जाएगा चौबीस, यानी कि देख लो बहादुरों चौबीस दिन में जो है सो कौन कर देगा, बोलो कौन कर देगा, सी कर देगा, इस काम को अकेले करेगा तो तो आंसर आ गया। मतलब यूनिटी मेथड, बाईस काम को ग्यारह दिन में, एक काम को जो है सो एक बटे दो दिन में, तो अड़तालीस काम को कितना होगा चौबीस दिन में। आंसर यहां से आपको देख सकते हैं, मार सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन हम चाहते हैं कि इस तरीके को तुम मत लगाओ, हम चाहते हैं कि तुम हिट एंड ट्रायल से इसको जल्दी से आसान कर लो बेटा। आसान कैसे करता है ये मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ, ठीक है। चलिए बहुत ज़्यादा लंबा सेशन में नहीं लूंगा, डोंट वरी, आइए ठीक। लेकिन जितने सवाल आया हूँ सवाल आपके लिए बहुत रामवान होने वाला है, मैं फिर बता रहा हूँ। जितने सवाल मैं करा रहा हूँ ये सवाल आपके लिए बहुत बेहतरीन लेवल का सवाल मिलेगा और ये कोई भी आपके पास आसपास का बुक में नहीं मिलेगा, मैं फिर बार बार बोल रहा हूँ, इसलिए तुम टाइम खराब नहीं करना। जो पढ़ा रहा हूँ चुपचाप इसको पढ़ लो आप। हमने बोला ठीक है, एक बात बोलो, इसमें हिट एंड ट्रायल मेथड लगा रहा हूँ, hit and trial, hit and trial कैसे लगता है बता रहा हूँ। देखो यहाँ पे मुझे एक बात बताइएगा, इसमें काम तो सबने किया है, अगर ए ने पाँच दिन, बी ने सात दिन और सी ने तेरह दिन किया है, तो एक बात दिमाग में उतारना, काम सबने किया है, कोई बैठ करके नहीं गया है, तो एफिशिएंसी किसी का जीरो नहीं हो सकता है। काम सबने किया तो एफिशिएंसी सबका होगा, बात समझे कि नहीं? हम बोले हाँ, किसी का एफिशिएंसी बेटा जीरो नहीं हो सकता है, ये बात दिमाग में रख लेना, ठीक है। अब समझो सर, यहाँ पे दोनों में कॉमन क्या है, बी, तो बी पर हिट एंड ट्रायल लगता है, जो कॉमन होगा उसी पर हिट एंड ट्रायल लगेगा, ये लॉजिक है ये। हाँ सर बी पर लगा दे, हाँ तो सर बेटा बी का एफिशिएंसी पे बात करो तो सर बी का जो एफिशिएंसी होगा सर, वो बी का एफिशिएंसी क्या हो सकता है, हम बोले सुनो नीचे लिख रहा हूं ना, ठीक है। सर बी का एफिशिएंसी जीरो नहीं हो सकता है, क्यों? अगर बी जीरो, बोले जीरो किसी का नहीं हो सकता, ठीक है। सर बी का एफिशिएंसी तीन भी नहीं हो सकता है, क्यों नहीं तीन हो सकता? अरे भैया बी का अगर तीन अकेले होगा सी जीरो होगा और सी जीरो जीरो तो कोई हो ही नहीं सकता है, तो सर तीन भी नहीं हो सकता है। तो या तो बहादुर एक होगा या तो दो होगा, यही में से कोई एक होने जा रही है, तो या तो एक पर चेक कर लो या तो दो पर चेक कर लो, खत्म। तो सर अगर एक पर चेक करेंगे तो कैसे पता चलेगा, हम अभी चला रहे हैं ना, अगर मान लो बेटा चार में से अगर बी का अगर एक हो गया तो ए का कितना हो जाएगा तीन, अगर इस तीन में से अगर बी का एक हो गया बहादुरों तो बी सी का कितना होगा दो। लेकिन ये जो हमने माना ये कैसे पता कि हम सही माने हैं, तो इसको चेक करने का तरीका जो हमको समझा रहा हूं यहां सीख लो। आओ कैसे चेक करते हैं। अगर ए ने पांच दिन काम किया तो तीन के रफ्तार से ए ने कितना काम करेगा मुझे बताओ। अरे सर तीन के रफ्तार से पांच दिन में होगा कितना, पंद्रह काम। अब सर बी जो है सो एक की रफ्तार से सात दिन काम किया, मतलब सात काम किया होगा। सर सी पे कमेंट करो ना, हम बोले सी का दो की रफ्तार से तेरह दिन में कितना काम करेगा, छब्बीस। अगर इन तीनों का काम जोड़ करके देख लो सर ये तो अड़तालीस आ गया। अगर ये टोटल work अड़तालीस के बराबर आ गया मतलब तुम बिल्कुल सही किए हो, वरना गलत किए हो, समझे? हाँ सर तो अड़तालीस आ गया, हम बोले हाँ तो बिल्कुल सही है, तो मतलब इसका दो नहीं हो सकता, इसका एक ही तो होगा। अब देखो इस तरह से सबका एफिशिएंसी निकल गया, तो आप मुझे कमेंट करना कि यहाँ पे सी का एफिशिएंसी कितना हो गया, बोलो दो। अब मुझे बताओ सी अगर इस पूरे काम को करेगा अड़तालीस काम को दो की रफ्तार से तो कितना दिन लगेगा, बोलो सर चौबीस दिन, ठीक है। तो यहाँ से फिर से आंसर तुम्हारा चौबीस दिन आ गया। मतलब हीट एंड ट्रायल से हम लगा करके एफिशिएंसी पे वार कर सकते थे, जो तरीका मैंने आपको बता दिया। तो चौबीस से जो राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं बहादुर, ठीक है। तो लाजवाब सवाल था। एक और सवाल आपके स्क्रीन पे, ये खूबसूरत सवाल है, आइए बात करते हैं सवाल की खूबसूरती है क्या, कितनी खूबसूरत सवाल है, एक बार नजर जरूर डालेंगे। आपको देख कर लगेगा सर क्या लाजवाब सवाल है सर, एक पढ़ोगे ना तो शुरुआत तो यही नहीं आएगा शुरुआत करूं कहां से, मुझे पता है, लेकिन जब बना देंगे तो लगेगा अरे सर क्या कुछ सिखा दिए सर, मजा आएगा, ठीक है। पढ़ो, पढ़ना शुरू करते हैं।
पहले बोला सर ए जो है ना चालीस परसेंट सीधा सीधा बोला सर ए फोर्टी परसेंट काम को बारह दिन में कर रहा है। हम बोले अच्छा सर, जबकि बी जो है साठ परसेंट काम को कितना कर रहा है पंद्रह दिन में। अभी हमको क्या बोले, सीधा सीधा साठ परसेंट काम को अभी नहीं बोले थे आपको कि सर यहाँ पर अगर ए के बारे में चालीस परसेंट अगर बोल रहा है लोग तो चालीस परसेंट का मतलब कितना होगा दो बटे पाँच, ठीक है, यानी टोटल काम पाँच है जिसमें से दो काम ये लोग कितना दिन में कर रहा है बारह दिन में। देखो इस पर फंसाएगा बारह, मुझे पता है। तो सर पांच में से दो काम बारह दिन में, तो एक काम छह दिन में, तो पांच काम को कितना दिन में करेगा बोलो, एक काम छह दिन में, पांच काम को कितना करेगा तीस दिन में। देख लो तो यानी कि ए का टोटल जो टाइम लगेगा बेटा तीस दिन लगेगा, ना कि आपको बारह दिन। यही समझाना चाह रहे थे हम, यही समझाना चाह रहे थे। चालीस परसेंट काम अगर बेटा चौबीस दिन में, हंड्रेड परसेंट काम कितना होगा तीस दिन में। तो सर यहाँ से एक बात समझ आ गया क्या कि ए जो है सो हंड्रेड परसेंट काम को कितना दिन में करने जा रही है तीस दिन में, ठीक है। अब वही काम आपको बी पे कम करना पड़ेगा। साठ परसेंट काम को जो है सो पंद्रह दिन में, कौन बी, तो बेटा बी का साठ परसेंट, तो साठ परसेंट का मतलब कितने बचे हैं तीन बटे पाँच बताओ, यानी कि टोटल काम अगर पाँच है तो तीन काम को तुम पंद्रह दिन में कर दिया, एक काम को पाँच दिन में, तो पांच काम को कितना दिन में पच्चीस दिन में। देख लो सीधा सीधा तीन का मान वो पंद्रह दिया है, एक का मान पाँच, तो पाँच का मान कितना होगा पच्चीस पच्चीस, यानी बीस काम को कितना दिन में करेगा बेटा पच्चीस दिन में। बात समझे क्या, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब आगे बोलो सर, देखो यहाँ पे बोला, अब देखो अब यहाँ पे सी के बारे में कुछ दिया है क्या नहीं, C complete the remaining work in four days. हम बोले कोई दिक्कत नहीं, वो तो हटा दो बाद में देख लेंगे हम, ठीक है, वो बात की बात है, वो बात की बात है। सी के बारे में कुछ दिया नहीं है और सी से काम करवा रहा है, देख लो यही सवाल की खूबसूरती है। सी की एफिशिएंसी के बारे में टाइम बारे में कुछ भी नहीं दिया है और ये काम करवा रहा है, देख रहे हो ना, क्योंकि सर यहाँ पे आगे बोला कि ए बी सी तीनों मिल करके इस टोटल के अट्ठाईस परसेंट काम को कितना दिन में करेगा, तो सवाल तो यही खड़ा हो जाता है ना कि जब तुम सी से काम करवा रहे हो बहादुरों और सी का एफिशिएंसी दिया ही नहीं है तो कैसे कराओगे आप, कॉमन सेंस की बात है, ठीक है भाई। चलो तो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। फिलहाल इसका एलसीएम लेते हैं सर, तीस और पच्चीस का एलसीएम कितना होता है बेटा डेढ़ सौ, कितना होगा डेढ़ सौ, यानी ये क्या हो जाएगा टोटल work. अब हम बात करेंगे एफिशिएंसी का, ठीक है भाई, एफिशिएंसी का बात करने जा रहे हैं, आइए बात करते हैं, ठीक है। तीस से डिवाइड करेंगे छह बार में, सॉरी पांच बार में, कितना बार में पांच बार में, ठीक है, आप समझिएगा, ठीक है। तो यहां से एफिशिएंसी निकल गया, कोई दिक्कत नहीं। अब बहादुरों समझिएगा, अब समझिए यहां पे क्या करना है, ठीक है। अब बोला कि सर देखो दोनों मिलकर के ए और बी ने दस दिन काम किया। हम बोले बहादुर रुक जाओ, पहले मुझे पता करो कि ये दोनों मिलकर के एक दिन में कितना काम करेगा। ये छह और ये पांच ग्यारह, अगर ए और बी मिल करके बहादुरों ग्यारह दिन में, एक दिन में ग्यारह काम करता है और दस दिन तक काम करेगा, तो आप बोल सकते हो सर एक सौ दस काम तो ये लोग दस दिन में करके चला गया होगा। कॉमन सेंस की बात है। ए और बी अगर ग्यारह दिन मतलब ग्यारह की रफ्तार से दस दिन तक काम करेगा तो डेढ़ सौ में से सर बोल सकते हो कि एक सौ दस काम तो ये लोग कर दिया, यानी कि जो काम बच गया है वो सिर्फ चालीस काम बच गया है, समझिए। और यहीं से आपको सी का एफिशिएंसी पता तुरंत चलेगा और सी का एफिशिएंसी होना बहुत जरूरी है।
तभी आप तीनों से काम करा सकते हैं। तो एफिशिएंसी निकालने तरीका, किसी भी व्यक्ति के द्वारा एक दिन में किया गया काम की एफिशिएंसी बोलते हैं, मैं पहले समझा चुका था। अगर एक दिन में हम चार काम करें बेटा, हमारा एफिशिएंसी कितना, चार है। अगर आप एक दिन में पांच काम कर रहे हो तो आपकी एफिशिएंसी कितना हो गया, पांच हो गया। तो बोला सर बाघ, यहाँ पे यही लाइन पढ़ो, सी ने जो है सो बचा हुआ काम को, हिंदी में देख लो, सी जो है सो शेष कार्य को चार दिन में पूरा करेगा। बेटा बोलो सी का एफिशिएंसी निकल नहीं गया, अगर 40 काम बचा हुआ है और ये चार दिन में खत्म कर देगा तो चार से भाग देंगे, इसका रफ्तार पता चलेगा कितना, दस, और यही हो जाएगा एफिशिएंसी ऑफ सी। लो एफिशिएंसी ऑफ सी पता चल गया, देख लो कितना, दस। तो यहां से आप सी को लिख सकते हो सर, सी का एफिशिएंसी कितना हो गया, दस हो गया। अब बताओ कोई दिक्कत नहीं, यानी कि तीनों का एफिशिएंसी निकल गया, हाँ पांच छह और यहाँ पर दस, ठीक है। अब सवाल क्या बोला पढ़े, बोला सर ए बी सी तीनों मिल करके 28 परसेंट काम को कितना दिन में पूरा करेगा। तो यहीं पर मैं थोड़ा हेडिंग दे दूं, यहीं पर जगह नहीं है। तो सर देखो टोटल काम कितना था, हम बोले पहले देखो यहाँ पे A B C, A B C time समझ जाना तुम लोग, ए बी और सी ने इस काम को करेगा। पहले इस तरह जगह कम पड़ रहा है, रुक जाओ यार, ठीक है। इसको ए बी सी नहीं लिख रहा हूं मैं, सीधा टाइम लिख रहा हूं, समझ जाओ तुम लोग, है ना, होशियार हो, समझ जाना, ठीक है। सर यहाँ पे टाइम है तीनों का, ऑल लिख रहा हूं ऑल, तो काम कितना होगा सर, डेढ़ सौ का अट्ठाईस परसेंट, मतलब अट्ठाईस बटे कितना हो जाएगा सौ। हम बोले ठीक है। अब करेगा कौन, तीनों मिल करके, तो तीनों मिलकर करेगा बहादुरों, तो तीनों मिलकर के तीनों के एफिशिएंसी को क्या करो, डिवाइड कर दो। तो कैसे होगा, हम बोले छः पाँच ग्यारह और क्या दस इक्कीस, तो यहाँ से इक्कीस से इसको भाग दे दिए, समझे कि नहीं। तो सर ये देखो यहाँ कैसे कैंसिल कर रहा हूँ, देखो यहाँ पे कुछ नहीं, डेढ़ सौ का अट्ठाईस परसेंट, डेढ़ सौ गुना अट्ठाईस बटे सौ और इक्कीस से भाग देंगे क्योंकि तीनों का मिलकर के एफिशिएंसी कितना हो गया इक्कीस। पचास से तीन बार में, पचास से दो बार में, समझिए ध्यान से। सर ये सत्य या इक्कीस हो जाएगा, हम बोले हाँ सात बार में, सात सौ अट्ठाईस होगा, और यहाँ चार से डिवाइड करेंगे दो से चार को दो बार में, मतलब फाइनली कितना निकल गया सर, तीनों का टाइम निकल गया दो दिन। देख लो ये ऑल का टाइम हो गया दो दिन, यानी कि दो दिन में ये लोग काम कर देगा। देखो ऑप्शन में है या नहीं है दो दिन, आंसर में टिक कर लो, ऑप्शन नंबर क्या होगा ए जो राइट आंसर। तो ये बहुत ही लाजवाब सवाल था और सभी बच्चे बोलूंगा थोड़ा बार बार इस वीडियो को देख करके समझने का प्रयास करिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे बहादुर एक और आ चुका है, आइए देखते हैं सवाल है क्या और किस तरह से इसको हम लोग डील करने जा रहे हैं। पढ़ते हैं, बोला ए और बी प्रत्येक कार्य अकेले जो है इस कार्य को पंद्रह और पच्चीस दिन में कर रहा है, यानी ए इस काम को बहादुर समझ ध्यान से कि ए जो है इस काम को कितना दिन में कर रहा है, टाइम दिया हुआ साफ साफ कि ए पंद्रह दिन में करेगा और ये बी इस काम को पच्चीस दिन में करने वाली है। हम बोले बहुत बढ़िया। आगे बोला है उन्होंने एक साथ काम शुरू किया लेकिन बी ने कुछ समय बाद काम जो है सो करना क्या छोड़ दिया। सबसे पहले टाइम दिया तब एलसीएम लेना भूलिएगा मत। तो सर पंद्रह और पच्चीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, पचहत्तर हो जाएगा, ये बात समझ गए हम बोले हाँ टोटल काम पचहत्तर, ठीक। सर एफिशिएंसी निकालो, हम बोले हाँ पच्चीस से भाग दो, पंद्रह से पहले भाग दे दो पांच बार में, पच्चीस से भाग दे दो तीन बार में। तो सर एफिशिएंसी भी तो आ गया, लेकिन मुद्दा यहां पर सवाल शुरुआत कहां से करूं, बोला सर एक साथ काम करना शुरू किया ये लोग और बी ने काम को कुछ दिन के बाद छोड़ दिया। ये नहीं बोला कि चार दिन के बाद कर, चार दिन काम करके छोड़ दिया, पांच दिन काम करके छोड़ दिया, बोला ही नहीं है। तो यहां से सवाल की शुरुआत नहीं कर सकते, यही बात मैं समझाना चाह रहा हूं, यहां पे शुरुआत नहीं कर सकते। बोला सर ए ने जो फिनिश किया रिमेनिंग काम को सात दिन में, ये लाइन तुम्हें काम करेगा। अगर बचा हुआ काम अगर ए ने सात दिन में पूरा किया तो कितना काम बच गया था ये हम आराम से निकाल सकते हैं, यही शुरुआत करना। ए कितना दिन काम करके छोड़ा उसके बारे में जानकारी नहीं है, तो हम आपको समझाना चाह रहे बचा हुआ काम कितना है, बताऊं यहाँ पे। ए एक दिन में कितना काम करेगा, पांच, और इसको सात दिन लग गया बचा काम करने में, मतलब बचा हुआ काम कितना था पैंतीस। देख लो टोटल पचहत्तर काम था और पैंतीस काम बच गया था। देखो यहाँ पे ना ए जो है सो पैंतीस काम को बचा हुआ काम को किया कितना दिन बेटा, सात दिन में। देखो सात दिन में काम किया है, है ना, ये बचा हुआ काम है। अगर 35 में से 75 में से 35 काम बच गया था, इसका मतलब 40 काम ये लोग पहले कर दिया होगा मिल करके दोनों, मानते हो कि नहीं, क्योंकि ये दोनों साथ साथ काम शुरू किया। तो आप बोल सकते हो सर यही 40 काम है जो दोनों ने मिलकर सात दिन काम किया, मतलब मतलब साथ साथ किया। तो सर बोलो ना साथ में कितना काम कितना दिन लगेगा? हम बोले भैया चालीस काम किया और दोनों का रफ्तार देख लो, ये पांच काम किया होगा, ये तीन, मतलब दोनों एक साथ जब काम करेगा तो आठ काम कर रहा होगा, तो आठ की रफ्तार से अगर चालीस काम कोई काम करेगा तो पांच ही दिन कर पाया होगा, और पांच दिन के बाद क्या किया होगा बोलो, बी ने काम को छोड़ दिया होगा। तो यहां से बोल सकते हो सर कि पांच दिन जो राइट आंसर आप बोल सकते थे। तो पचहत्तर में से पहले हम बचा हुआ काम को निकाल लिए, इससे ये पता चल गया, जैसे माइनस करेंगे तो दोनों ने एक साथ काम जो किया था चालीस, वो पता चल गया। और जब रफ्तार तुमको पता है कि दोनों मिलकर के आठ काम करता है एक दिन में, तो चालीस काम को पांच दिन किया होगा, पांच दिन के बाद बी ने छोड़ दिया होगा। तो बड़ा खूबसूरत है। तो शुरुआत आप इस लाइन से कर सकते थे, बचा हुआ काम ए ने सात दिन में किया, ये आपका लाइन का शुरुआत करने का तरीका होनी चाहिए। चलिए एक और देखो, ये कितनी लाजवाब सवाल है यार। ये काम देखो, कोई काम शुरू करता है उसके बाद जो है सो दो दिन के बाद छोड़ देता है, लेकिन काम के पूरा होने से ठीक पहले छोड़ना ये अलग कॉन्सेप्ट है। काम समझो इस बात को, काम के स्टार्ट होने के जस्ट बाद दो दिन बाद छोड़ देना या तीन दिन बाद छोड़ना अलग कॉन्सेप्ट है, लेकिन काम के पूरा होने से पहले छोड़ना ये अलग कॉन्सेप्ट है। यही समझाना चाह रहे थे, एक सवाल लिया हूं, इसमें दोनों कॉन्सेप्ट है बहादुरों, या ये बात कर लेते हैं एक बार। टाइमिंग भी है, टाइमिंग को लेकर के डरने की किसी को जरूरत नहीं है और नहीं पढ़ना चाहिए। पढ़ते हैं सर, ये ए हो गया, ये बी हो गया, बस दो चार सवाल और बच गया, देख लेते हैं फटाफट से ना। सर ये हो जाएगा पंद्रह, ये हो जाएगा बहादुरों बारह, और ये क्या हो जाएगा तुम्हारा बोलो बीस। सर पंद्रह बारह बीस का अगर हम एलसीएम की बात अगर आपसे करते हैं तो आप बोलोगे सर ये साठ है, इसका एलसीएम कितना हो जाएगा साठ हो जाएगा। डन। आइए अब साठ की क्या करते हैं यहाँ पे समझ लेते हैं। सर ये एफिशिएंसी निकालो ना, हम बोले पंद्रह चौका साठ, बारह पंचे साठ और बीस तिया कितना हो जाएगा साठ। ये आपकी इसकी काम करने की रफ्तार तीनों का एफिशिएंसी पता चल गया। अब बोले बोला सर चार बजे ये लोग तीनों एक साथ काम शुरू किया, साफ साफ लिख दिया है। ये तीनों ए बी सी ने टुगेदर, या हिंदी में पढ़ लो, शाम चार बजे एक साथ शुरू किया ये लोग काम। दो घंटे एक साथ काम करने बाद ए ने काम छोड़ दिया। अब देखो यहाँ पे काम को शुरू करने के बाद भी छोड़ दिया, और आगे पढ़ोगे तो काम के पूरा होने से पहले भी किसी ने छोड़ा है। ये दोनों कौन सर एक साथ मर्ज हुआ कि नहीं हुआ? हम बोले हाँ। तो यहाँ पर काम के एक साथ दो करने के दो घंटे बाद छोड़ दिया, तो पहले ये लोग पता करो कि एक साथ कितना काम करेगा। सर ये चार काम करेगा, ये पाँच नौ और ये तीन बारह, मतलब तीनों मिल करके सर एक एक जो है सो एक घंटे में बारह काम कर सकता है। और अगर दो घंटे तक तीनों एक साथ काम किया होगा, क्योंकि तीनों ने काम की शुरुआत एक साथ किया, तो बारह दूनी चौबीस काम सर ये लोग ने कर दिया होगा। देखो बढ़ दो यहां पर ए और बी, देखो यहां पे ध्यान से लिख दे रहा हूं, ए बी और सी ने बेटा चौबीस काम को कर लिया, कितने दो घंटे में, दो घंटे में, ठीक है। अब कितना काम बच गया सर, छत्तीस काम बच गया। अब ए जब छोड़कर चला गया बेटा, ए ने काम को छोड़ ही दिया, अब क्या होगा, अब कौन काम कर रहा होगा, बी और सी। आगे जब लाइन पढ़ोगे सीधा लिखा है बी काम के पूरा होने से दो घंटे पहले छोड़ दिया। लो अभी ए के छोड़ने के बाद इस काम को आगे कौन बढ़ाया होगा, बी और सी ने। लेकिन ठीक काम पूरा होने ही वाला था, उसके दो घंटे पहले कौन बी छोड़ के चला गया। तो यहीं पर बच्चे ने गलत कर जाता है। तो मैं फिर बोलना चाहूंगा कि काम के पूरा होने से ठीक पहले अगर छोड़ दे तो यहां पर तुम ये सोचो कि अगर बी दो घंटे काम पूरा होने से पहले छोड़ा होगा तो अंतिम दो घंटा कौन काम किया होगा। अरे सर अंतिम दो घंटे सिर्फ सी ने काम किया होगा, तो तुम पहले अंतिम दो घंटे काम करने वाले व्यक्ति का काम को निकाल के माइनस कर लो बहादुरों। ये कॉन्सेप्ट होता है, क्योंकि बी और सी को तुम एक साथ काम नहीं करा सकते अभी, क्योंकि तुमको यही नहीं पता है कि दोनों एक साथ कितना दिन काम किया। तो यहां से क्या करेंगे हम, पहले पता करेंगे कि सर बी को जब छोड़ दिया होगा दो घंटे पूरा होने से ठीक पहले, तो कौन काम करेगा, क्योंकि ए ने तो पहले छोड़ चुका है। आप बोलोगे सर देखो लास्ट के दो घंटे ना सिर्फ सी ने काम किया होगा। हम बोले पता करो कितना काम करेगा। अरे सर सी जानते हैं तीन के रफ्तार से दो घंटे में छह काम किया होगा, यानी कि अब यहां से ये बोल सकते हो सर यहां पर जानते हैं क्या, सी ने तीन दूनी छह काम कर दिया होगा दो घंटे में, लास्ट का दो घंटे में, लास्ट का टू आवर्स में लो। तो सर तो इसका मतलब छत्तीस में छह चला गया तो तीस काम होगा, और यही वो तीस काम है बेटा जो बी और सी ने ए के छोड़ने के बाद साथ साथ काम किया। तो पता कर ले क्या, देखो यहाँ पे कि ये जो तीस काम है वो बी और सी ने कितना दिन में किया होगा। हम बोले देखो पता करो सर बी और सी का काम करने रफ्तार कितना है सर, पांच और तीन जोड़ दो मतलब आठ। तो सर ये आठ से जब भाग देंगे ना, हम बोले कितना होगा, आठ या चौबीस, चौबीस प्लस कितना बच रहा है छः, यानी कि तीन बटे चार है ना सर, ये तीन बटे चार आवर्स। तो एक बात बताऊं क्या, मैं बताता हूं कि तीन घंटा और पैंतालीस मिनट, क्यों तीन बटे चार आवर्स का मतलब बेटा तीन बटे चार गुने साठ, यहाँ पे करके दिखा दूं। देखो यहाँ पे तीन बटे चार को जब आवर्स में चेंज करो या मिनट में चेंज करो, साठ से गुना कर दो तो सर ये कट जाएगा पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस मिनट आ गया। अब बोल सकते हो सर तीन घंटा पैंतालीस मिनट और, तो सर टोटल टाइम बोलो ना सर, टोटल टाइम पूछा सर, काम कितना दिन चला, टोटल टाइम पूछा, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ये टोटल टाइम पूछ रहा हूँ। बोले रे टोटल टाइम बताऊँ, हम बोले क्या, पहले दो घंटा सात किया, सी ने दो घंटा अकेले किया, और यहाँ पे देख लो यहाँ पे तीन घंटा और प्लस पैंतालीस मिनट, देख लीजिए बहादुरों पैंतालीस मिनट, तो टोटल आप बोल सकते हैं कितना सर, सात घंटा, ठीक है, सात आवर्स एंड फोर्टी फाइव मिनट्स। चलो लो अब मुझे बताओ, सात घंटा पैंतालीस मिनट जोड़ लो तो चार बजे तुम लोग एक साथ काम शुरू किए, चार बजे प्लस सात ग्यारह बज गया रात, और प्लस पैंतालीस मिनट, यानी टाइम जो हो जाएगा ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट, समझे कि नहीं। तो ये बहुत ही अच्छा सवाल है, इसकी तारीफ जितनी करूं वो कम होगा, ठीक है। चलिए तो इसको नोट कर लीजिएगा, आंसर क्या होगा, सात घंटा ग्यारह, सात घंटा पैंतालीस मिनट जोड़ दो चार बजे में तो ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट, ठीक है। चलिए एक और सवाल आ गया बहुत बेहतरीन, इस सवाल को देखिएगा। ये वैसे सवाल है जो एफिशिएंसी से शुरुआत जरूर किया गया है, लेकिन बैलेंसिंग इस चीज का इस्तेमाल यहाँ पे करते नजर आना पड़ेगा आपको, ठीक है। थोड़ा सवाल में इसमें ज़्यादा रख लिया था, एक दो सवाल और होगा मेरे हिसाब से, तो सवाल अच्छा करना जरूरी होता है। बोला सर तीनों मिलकर के साढ़े सात दिन में काम फिनिश कर रहा है, लेकिन ये सवाल बोला सर सी जो है सो यहाँ पे थ्राइस प्रोडक्टिव है, तीन गुना जो है सो काम, सी तीन गुना जो है सो अधिक जो है सो उत्पादक है, मतलब यहाँ पर काम करने की रफ्तार उसका ज़्यादा है, किससे, ए से। अब आगे लिखा है कि बी अकेले इस काम को पंद्रह दिन में कर देगा। हम बोले लो जितना पहले बोला है बोलो, A plus B plus C जो है सो साढ़े सात दिन, साढ़े सात दिन को पैंतालीस बटे दो लिखा करो, ज़्यादा बेटर होगा। सर ये बी अगर अकेले करेगा तो ये पंद्रह दिन में करेगा, पहले इसका एलसीएम कितना हो जाएगा सर, पंद्रह हो जाएगा, यानी कि टोटल work कितना होगा पंद्रह। आप पहले एफिशिएंसी निकालिएगा, पंद्रह बटे दो से भाग देंगे सर तो क्या होगा, ये दो हो जाएगा, ये एक हो जाएगा। अब एक बात मुझे बताना चाहोगे क्या, ये तीनों मिलकर के दो काम कर रहा है, बी अकेले एक कर रहा है, तो भाई दो में से अगर बी अकेले एक कर रहा है तो यहां से आप बोल सकते हो ना सर कि ए और सी का काम करने रफ्तार कितना होगा, एक होगा, क्योंकि दो में से बी का तो अकेले कितना हो गया एक। तो यहां से इतना सा कमेंट कर लेना कि ए और सी मिलकर के एक काम कर रहा है। अब जब आगे पढ़े यहां पर, यहां पर ये लाइन पढ़े ना कि सी ए से तीन गुना ज्यादा काम कर रहा है, मतलब अगर ये तीन काम करता होगा बेटा यहाँ पे तो ये एक काम होगा, और यहीं पर मामला गड़बड़ दिख रहा है, देख लो यहीं पर मामला तुम्हारा गड़बड़ नजर आ रहा है, देख लो बेटा, है ना, समझो, है ना क्या कि सर यहां के हिसाब से ए और सी का टोटल जो एफिशिएंसी होगा वो तो चार होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, लेकिन सर यहां पर ए और सी का एफिशिएंसी तो एक है, तो ये कैसे हो सकता है कि सेम दो आदमी का अलग अलग एफिशिएंसी हो सकता है। इसका मतलब यहाँ पर चार है तो इस एक को क्या करना पड़ेगा, चार बनाना पड़ेगा। तो यहीं पर आपको इस कॉन्सेप्ट समझाऊंगा कि अगर इसको चार से गुना करोगे तो अब ये इसको भी चार से गुना करना पड़ेगा बेटा, इसको भी चार से, और ये टोटल work भी चार से गुना करना पड़ता है, जो नया कॉन्सेप्ट होगा सभी बच्चे के लिए।
कई बार बच्चा एफिशिएंसी में तो चार से गुना करता है, लेकिन ये टोटल work जो तुम पंद्रह माने हो, ये टोटल work ही बदल जाता है, ये आपको पता ही नहीं होता है, जो पता होना चाहिए। तो टोटल work अब कितना होगा, पंद्रह चौका साठ हो जाएगा। तो अब टोटल work क्या बोलोगे आप लोग, साठ बोलोगे। अब सवाल में जाकर के ट्विस्ट आ गया, अब मजा आएगा। बोला सर बी अगर छुट्टी पर चला गया है तो ये ए और सी मिलकर इस काम को कितना दिन में करेगा, तो सवाल खत्म हो गया कि सर ए और बी, ए और सी मिलकर के इस काम को, यानी इस काम को मतलब साठ काम को, ना कि पंद्रह काम को, और दोनों मिलकर करेगा सर ये चार की रफ्तार से करेगा, तो आप बोल सकते हैं सर ये पंद्रह दिन में, ठीक है, तो फिफ्टीन डेज में। तो कितना लाजवाब सवाल था, है ना। तो ये बैलेंसिंग जो हम चार से गुना किए, बस ये फर्क हुआ कि का, कार्य का बदल गया। तो क्या होगा आंसर, क्या होगा फिफ्टीन डेज, ऑप्शन नंबर क्या होगा बहादुरों, ए is right answer, ठीक है। तो ये सवाल उम्मीद करते हैं सबको क्लियर रहा होगा। इस सवाल को भी देख लेते हैं। ये एक चेन रूल का सवाल हम रखे थे जानबूझ करके, एक चेन रूल का सवाल करा देंगे ताकि आपको लगना चाहिए हमने क्या बोला था, जब जब वर्कर की संख्या एक से ज्यादा होगा तो चेन रूल का सवाल होगा। तो यहाँ पर जैसे हम पच्चीस आदमी को देख लिए एक साथ, तो ये चेन रूल का सवाल होगा। मतलब पच्चीस आदमी पचास परसेंट काम को बारह दिन में पूरा कर सकता, अगर ये लोग आठ घंटा पर डे काम करेगा तो। देख लो हिंदी में पढ़ लो एक बार, चौबीस आदमी प्रतिदिन आठ घंटा काम करता है, पचास परसेंट काम को बारह दिन में पूरा कर सकता है। तो पे आप चेन रूल पता है कि नहीं क्या, M one D one H one upon W one बराबर सर ये M two D two H two upon क्या हो जाएगा बोलो, डब्ल्यू टू हो जाएगा। बोलो बेटा कोई दिक्कत है? नहीं है। बस मान को चिपका देना। सर ये चौबीस आदमी बारह दिन में काम कर रहा है, अगर ये लोग पर डे आठ घंटा काम करेगा और काम कितना फिफ्टी परसेंट है। लेकिन ये सवाल इतना आसान नहीं होगा बच्चों के लिए, अगला लाइन जब पढ़ोगे तब। क्या बोला है, बोला सर कितने नंबर ऑफ डेज में जो है सो कितने दिनों में छत्तीस पुरुष इसी काम को कर सकता है, जबकि वो है ना उसका वन एंड देखो कार्य क्या लिखा है, देखो जो दिए गए कार्य का हिंदी में देखो यहाँ पे हिंदी में क्या है, जो दिए गए कार्य का आधा नहीं वन एंड हाफ होगा। देखो वन हिंदी में थोड़ा सा सुधार लेना ना, डेढ़ गुना होगा, जो आधा मत करना इसको ना, डेढ़ गुना वन पॉइंट फाइव गुना होगा, ठीक है, डेढ़ गुना होगा, हिंदी में थोड़ा सुधार लीजिएगा, डेढ़ गुना होगा, one and half, one and half काम का मतलब होता है बेटा डेढ़ गुना, समझे कि नहीं, है ना, वो आधा नहीं होगा, वो है ना एक कार्य का आधा ऐसा नहीं होगा, एक तथा आधा ऐसा यानी डेढ़ गुना होगा। अगर वो लोग छह घंटा काम करेगा तो मतलब बात क्लियर है। सर अगर इसी काम को छत्तीस लोग करेगा तो कितना दिन लगेगा, डी टू पूछा है। अगर ये लोग पर डे बेटा कितना काम करे, छह घंटा, लेकिन अब ये काम सीधा सीधा डेढ़ गुना दिया है, आपको पता होना चाहिए एक जो है सो अपने आप में सौ परसेंट होता है, तो डेढ़ कितना होगा, डेढ़ सौ परसेंट। तो यहाँ पर देखो परसेंटेज में दिया था, यहाँ पर आपको वन एंड हाफ दे दिया था, वन एंड हाफ का मतलब डेढ़ सौ परसेंट होता है, यहीं पर बच्चा गलत करता है। मुझे पता है कि आपका एरर जोन क्या हो सकता है, ठीक है, तो यहाँ पर हिंदी वाले बच्चे सुधार लीजिएगा, ये डेढ़ गुना काम होगा, ठीक है, डेढ़ काम होगा। अब कैंसिल करो, कट्टम पिट्टी मचा दो बेटा।
सर इसको तीन बार में कटा दो, तीन से कटा दो बारह बार में, तो ये बारह और ये बारह कट जाएगा सर, छः से कटा दो कितना बार में, चार बार में, तो ये जो डी टू होने वाली है, डी टू ये क्या होगा, आठ चौका क्या होगा बोलो बत्तीस दिन, तो ये हो जाएगा क्या बोलो बत्तीस दिन होगा, ठीक है। तो बत्तीस दिन जो है सबका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर क्या होगा सी जो राइट आंसर। उम्मीद करते हैं चेन रूल से अपना रूबरू हो गया है, अभी कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका आखिरी सवाल होगा जिसको बताते हैं, काफी महत्वपूर्ण होगा, ठीक है बेटा। इसके बाद हम सेशन को फिनिश करने जा रहे हैं। देख लीजिए सवाल आखिर है क्या, देखिए देखिए यहाँ पे क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। इस तरह सवाल अभी एग्जाम में बहुत ट्रेंडिंग रहा है। ये भी चेन रूल का एक सवाल है, देखिए काफी सवाल अच्छा लगेगा आपको पढ़ के। बोला बारह जो है सो आदमी एक काम को छत्तीस दिन में कर सकता है, जबकि उसी काम को अठारह महिला जो है सो सेम काम को क्या है साठ दिन में कर सकता है। अब एक ही काम को दो अलग अलग लोगों के रिस्पेक्ट में दिखा रहा है, तो इस काम को शुरुआत कैसे करते देखना, सेम काम को दो, एक मैन के रिस्पेक्ट में दिखा रहा है कि वुमेन के रिस्पेक्ट में दिखा रहा है। तो सवाल की शुरुआत करने का तरीका जो है सो बेस्ट क्या होगा देखते हैं। देखिए ये क्या होगा, बारह आदमी इस काम को कितना दिन में कर रहा है बेटा, छत्तीस दिन में। और बराबर क्यों लगा रहा है, क्योंकि सेम ही तो काम है भैया। क्या अब कितने अट्ठारह महिलाएं हो गई और इस काम को साठ दिन में कर रहा है। कई बच्चे बोले सर टोटल work इसको ले लो या इसको ले लो, हम बोले किसी को ले लो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। आप समझिए क्या सर ये अट्ठारह से कटा दो, हम बोले कटाओ कटाओ कटाओ, अट्ठारह दूनी छत्तीस और बारह पंचे साठ, यानी कि आप क्या देख रहे हैं सर ये टू मैन बराबर फाइव वुमेन, और यहाँ से वुमेन को इधर लाओ तो मैन अपन वुमेन क्या हो जाएगा बेटा पाँच बटे दो, और इसी को बोलते हैं एफिशिएंसी। देख लीजिएगा इसी को बोलते हैं एफिशिएंसी, काम के करने की रफ्तार। इसका मतलब क्या हुआ सर, हम बोले एक आदमी बेटा, एक आदमी एक दिन में पांच काम करता है, एक महिला एक दिन में कितना करते हैं दो। अब एक आपसे रिक्वेस्ट होगा कि जहां जहां क्वेश्चन में मैन दिखेगा वहां पे पांच चिपका दीजिएगा, जहां जहां वुमेन दिखेगा वहां पर आप दो चिपका देना, और कुछ नहीं चाहिए आपसे, ठीक है। अब चलो सवाल पढ़े, अब सवाल की शुरुआत करते हैं। बोला सर आठ आदमी और बीस महिला को एक साथ लगा दिए इस काम को करने के लिए, किस काम को, या तो इसको उठा लो या तो इसको, और ये लोग बीस दिन काम कर डाला। बीस दिन काम करने के बाद काम पूरा नहीं हुआ। उसके बाद क्या हुआ देखो कि शेष काम जो है वो केवल आदमी से करवाना चाह रहा है, तो चार दिन में वो भी, तो अगर शेष काम को हम आदमी से चार दिन में करवाना चाहेंगे अगर कितने आदमी की जरूरत पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं आपको यहाँ पे कैलकुलेशन करके दिखा रहा हूँ। देखो सबसे पहले दोनों में से किसी एक को उठा लो, टोटल काम को टोटल काम के बराबर कर दो। सर ये बारह आदमी जो दिख रहा है, हाँ बोले बारह आदमी और गुने साठ कर लो, नहीं सॉरी छत्तीस कर लो, हम बोले हाँ यही हो गया टोटल काम। हाँ इसी को करवाया कैसे गया थोड़ा समझिएगा, इसको कैसे करवाया गया पहले सर बताऊं, हम बोले क्या आठ आदमी प्लस सर बीस महिला को एक साथ वो करवा लिए काम, कितना दिन करवाया बेटा बीस दिन, अब काम तो पूरा हुआ नहीं, प्लस रुक जाओ, अब बचा हुआ काम चार दिन में सिर्फ आदमी से करवाएंगे। सिर्फ आदमी से मतलब एक्स आदमी को मेल को लाओ, ठीक है बेटा, और ये कितना दिन में काम कर देगा ये लोग, चार दिन में, यानी कि एक्स का माने निकल जाएगा। क्या बोलो, हम एक बात बोले थे जहां जहां मैन दिखेगा पांच रख दो, जहां वुमेन दिखेगा चार रख दो, खत्म, ये सॉरी दो रख दो, खत्म। आइए रख दें सर, ये बारह गुने कितना हो जाएगा, पांच गुने कितना हो जाएगा छत्तीस, सर ये आठ गुने पाँच प्लस ये बीस गुने क्या होगा बेटा दो, और इसको गुना कर लो क्या बीस से, ठीक है, प्लस एक्स गुने मैन के पाँच गुने क्या कर लो चार। अब कैलकुलेशन देखिएगा, बारह पंचे साठ का मतलब छः, छत्तीस गुने छः का मतलब दो सौ सोलह होता, मतलब ये क्या हो जाएगा एक जीरो चिपका देना इक्कीस सौ साठ। यहाँ पे देखो बीस और बीस चालीस गुने क्या हो गया बीस, मतलब क्या हो जाएगा बेटा सोलह सौ हो जाएगा सीधा सीधा, प्लस कितना होगा बीस एक्स। अब एक्स का मान कौन नहीं निकाल देगा सर, इक्कीस सौ साठ में सोलह सौ घट जाएगा, तो यहाँ से सीधा सा बीस एक्स बराबर आप बोल सकते हैं सर पाँच सौ कितना हो जाएगा बेटा साठ, और जैसे कटाओगे बीस से तो अट्ठाईस आ जाएगा, तो आप बोल सकते हैं सर अट्ठाईस आदमी, यानी एक्स का मान कितना हो गया अट्ठाईस। तो अगर ये बचा हुआ काम सिर्फ चार दिन में आदमी से कराओगे तो आपको कितने आदमी जरूरत पड़ेगा बेटा, अट्ठाईस आदमी जरूरत पड़ेगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा D is your right answer. तो उम्मीद करते हैं बात सबको क्लियर होगा। एक बहुत ही लाजवाब सवाल था, हमने कुछ खास यहाँ पे नहीं किया है ना, आपको एक बेहतरीन सवाल लाकर करा दिया है ताकि आपके माइंड को डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। बहादुर सेशन थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन याद रखिएगा इसको बहुत हेल्प करने वाले एग्जाम में, जब एग्जाम दे के आओगे तो आपको एहसास होगा, ठीक है। तो गाइज फिर मिलते हैं अगले पार्ट में, अगले मतलब अगले वीडियो में अगला चैप्टर के साथ। तब तक के लिए गाइज जय हिंद जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।